Hey guys Rahul Mannan is here अभी आपके सामने एक फुल शॉपिफाई कोर्स प्रेजेंट होने वाला है। ये हमारे पेड मेंबर्स के साथ हुई एक क्लास है high converting Shopify store creation के ऊपर। इस पूरी क्लास में आपको एक super high converting Shopify store build करना सिखाया जाएगा। सो वीडियो पूरी एंड तक वॉच करना एंड वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करना एंड चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलना। सो गाइस आज का सेशन होने वाला है। आज हम बात करने वाले हैं शॉपिफाई स्टोर क्रिएशन की। सो, चलिए स्टार्ट करते हैं। स्क्रीन शेयर कर लेता हूं मैं वन सेकंड आपके साथ। सबसे पहले हम ये डॉक्यूमेंट खोल लेते हैं। सो, जैसे कि गाइस सबसे पहले अगर हम बात करें कि why do we need to sell online, है ना, कि ऑनलाइन सेल करना सबसे पहले क्यों जरूरी है। इसका सिंपल सा आंसर है स्केलेबिलिटी। अगर आप अपने घर के पास, है ना, जो प्रोडक्ट अभी हम बात कर रहे हैं ई कॉमर्स की, या अगर आप खुद के कोई प्रोडक्ट सेल करना चाहते हो तो अगर आप अपने लोकल एरिया में बेचोगे तो कितने लोगों को बेच लोगे, जो भी आपके रेडियस में होंगे, पांच किलोमीटर के, दस किलोमीटर के, है ना, मैक्सिमम बीस किलोमीटर के, है ना। अगर आपका नाम फेमस है तो बीस किलोमीटर दूर से लोग आ जाएंगे, इससे ज्यादा आप नहीं बेच सकते। अगर आपका ऑनलाइन स्टोर है तो मतलब अभी जो पॉपुलेशन है, आज ही मैंने चेक करी है, 1.44 बिलियन है पूरे इंडिया की पॉपुलेशन, 144 करोड़। सो इतने लोगों को लाइक आपकी ऑडियंस है, आप बेच सकते हो। सो स्केलेबिलिटी बहुत ज्यादा अगर आप ऑनलाइन कोई सामान बेचते हो, अपना स्टोर बनाते हो। ओके, सो इसलिए हमें ऑनलाइन स्टोर बनाना जरूरी है। सो अगर काफी लोग कंफ्यूज होते हैं what is a market place. अभी एक तो है कि आप अपना स्टोर बना रहे हो, ठीक है, अपनी वेबसाइट बनाओगे आप। एक है कि आप अमेज़न जैसे कि मार्केट प्लेस है ना, अमेज़न, फ्लिपकार्ट, मिंत्रा, ये सारे मार्केट प्लेस हैं जो सेलर्स हैं यहाँ पे सामान सेल करते हैं। और ये जो मार्केट प्लेस कुछ कमीशन लेते हैं, बीस परसेंट, पच्चीस परसेंट, कुछ केसेस में ज्यादा भी होती है, ठीक है। लेकिन यही अगर आपका अपना स्टोर है तो आपको कोई कमीशन नहीं देनी किसी को, हंड्रेड परसेंट प्रॉफिट आपका है। आपको बस, अब अगर आपका अपना स्टोर है तो आपको मार्केटिंग में खर्च करने पड़ेंगे। लेकिन अगर वहीं बात करें मार्केट प्लेसेस की, वहां भी आपको खर्च करने पड़ते हैं पैसे, रिव्यूज लेके आना, पेड रिव्यूज आप लेके आओगे, उधर पैसे खर्च करोगे, टेंशन रहेगी। अगर आपने एक दो ऑर्डर भी मिस कर दिए, गलत भिजवा दिए, आपका अकाउंट सस्पेंड हो जाता है, आपकी रैंकिंग नीचे कर देते हैं। तो मार्केट प्लेसेस पे बेचना लाइक बहुत टफ है, है ना, बहुत कॉम्पिटिटिव भी है। तो इसी वजह से हम मार्केट प्लेस को नहीं सीखने वाले हैं, मार्केट प्लेस की बात नहीं होगी। ये लेटर स्टेज में आता है कि जब आप पूरा एक ब्रांड बना लो, आपके पास अच्छा खासा लाइक कैश फ्लो है, उसके बाद हम मार्केट प्लेस पे जाते हैं। वो कभी एडवांस में बात करेंगे। अभी हम बात करने वाले हैं खुद आप, आप अपने स्टोर से कैसे प्रोडक्ट सेल करना स्टार्ट कर सकते हो। क्योंकि यहाँ पे आपके पास 144 करोड़ लोगों की ऑडियंस है जिनको आप अपना प्रोडक्ट बेच सकते हो, कुछ भी हो चाहे वो, ओके, कोई सी भी कैटेगरी में हो। एंड अभी से पहले तक की कुछ साल पहले की अगर हम बात करें, किसी को ऑनलाइन स्टोर बनाना है तो या तो वो कोडिंग के थ्रू बनेगा, है ना, आपको कोई वेब डेवलपर की टीम हायर करनी पड़ेगी एंड वो आपसे लाइक करोड़ रुपए भी लग सकते हैं आपका एक स्टोर रेडी करने में, अगर आप पूरी टीम हायर करो। अगर आप देखोगे जो वेब डेवलपर्स होते हैं उनकी एक एक महीने की सैलरी चार चार पांच पांच लाख रुपए होती है। अगर आप दस डेवलपर हायर करोगे तो सोचिए कितना पैसा हो गया अगर आपको लाइक कुछ अमेज़न जैसा स्टोर बनाना है ना। और अगर हम एक बात करें, एक वू कॉमर्स है वर्डप्रेस के थ्रू, लेकिन उसमें सिक्योरिटी लेवल्स का इश्यू होता है, ज्यादा ट्रैफिक आ गया तो साइट क्रैश कर जाती है, तो वो सारे इश्यू हैं। तो हम कोडिंग और वू कॉमर्स की बात नहीं करने वाले, हम बात करने वाले हैं शॉपिफाई की। शॉपिफाई आज के टाइम सबसे बेस्ट प्लेटफॉर्म है अगर आपको अपना ऑनलाइन e-commerce store बनाना है। जैसे यहाँ पे मैंने पूरा डिस्क्रिप्शन बना रखा है, what is Shopify and how it can help you to build successful online store. Shopify is a powerful e-commerce platform that allow you to create and manage online store with ease. It's a great tool for entrepreneurs and small business owners who want to get their product out in the world. Okay, so आप इसे पढ़ सकते हो, हमने एक Intro दे रखा है शॉपिफाई का। सो शॉपिफाई बेस्ट है एंड आपको कोई कोडिंग की नॉलेज आने की जरूरत नहीं है। एक 10 साल का बच्चा भी शॉपिफाई की मदद से अपना ऑनलाइन स्टोर बना सकता है। सो शॉपिफाई इतना ईजी है। ओके, एंड बहुत सारे इनके एप्स हैं, चीजें हैं, तो लाइक बहुत ईजी है शॉपिफाई। आज के टाइम अगर आपको e-commerce store बनाना है अपना, आपको ऑनलाइन प्रोडक्ट सेल करने हैं, तो Shopify store मस्ट है। आपको वूकॉमर्स पे बिल्कुल नहीं जाना है, वूकॉमर्स पुरानी चीज हो चुकी है एंड कोडिंग की तो हम छोड़ ही देते हैं, वहां पे तो पैसा ही बहुत लगना है। So Shopify store creation first step guys इसका क्या होगा, ये हमने एक लिंक दे रखी है, मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। ये अफिलिएट लिंक है। सो इसमें अगर आपको जो परचेस करोगे प्लान, जैसे फर्स्ट मंथ पहले 3 दिन का तो आपको ट्रायल फ्री मिलेगा शॉपिफाई में, उसके बाद आपको 20 रुपए फर्स्ट मंथ के देने हैं। लेकिन जब हम प्लान पिक करेंगे तो एक 5000 का अगर आप यूपीआई के थ्रू कर रहे हो तो मैंडेट मांगता है वो 5000 रुपए का, मतलब वो एक परमिशन मांग रहा है, आपके पैसे होल्ड हो जाएंगे। एक परमिशन होगी कि हाँ अगर आप 5000 से ऊपर पहुंच जाते हो स्पेंड शॉपिफाई पे तो आपके पैसे कट होंगे ऑटोमेटिकली, वो परमिशन मांग रहा है। उस परमिशन को भी आप हटा सकते हो। मैं अभी आपको लाइव दिखाऊंगा कैसे आपको उस परमिशन को हटाना है। प्लान एक्टिवेट करने के लिए आपको परमिशन देनी पड़ेगी। जैसे प्लान एक्टिवेट हो जाए वैसे आप परमिशन हटा दो, आपके कोई पैसे कभी नहीं कटने वाले। जैसे आपका एक महीना हो जाएगा 20 रुपए का, उसके बाद भी शॉपिफाई आपको 15-20 दिन और देगा कि हाँ भाई अपना पैसे पे कर दो, जो भी 1500 रुपए अगले महीने के 1500 रुपए होगा उसके बाद, तो आपको मैसेज भेजेगा। अगर आप नहीं करोगे आपका स्टोर बंद हो जाएगा। एंड मैं रिकमेंड करूंगा अगर आपने कोई अर्निंग नहीं करी है 45 दिन तक तो वो स्टोर को बंद होने दीजिए एंड दूसरा स्टोर बनाइए, वही 20 रुपए लगा के, ठीक है। अब जैसे मेरी अफिलिएट लिंक है, मुझे फायदा जब भी होगा, इसमें कुछ कमीशन मिलेगी मेरे को, वो जब मिलेगी जब आप 1500 रुपए करोगे। लेकिन मैं अपने फायदे के बारे में अगर नहीं सोच रहा हूँ, सो आपका ही फायदा मैं बता रहा हूँ कि अगर आप अर्निंग नहीं कर रहे हो, स्टोर बंद कीजिए, दूसरा स्टोर बनाइए। आपको सेम ही पैसे लगने हैं, आप डायरेक्ट भी जाओगे जब भी आपको इतने ही पैसे लगने हैं, इस लिंक के थ्रू लोगे जब भी इतने पैसे लगने हैं। सो आगे बढ़ते हैं, लिंक पे चलते हैं। मैंने लिंक कॉपी कर ली है, वन सेकेंड। सो हमने ये लिंक टाइप कर दी अपना यूआरएल बॉक्स में। अब आप जैसे ही देखोगे bring your idea to life for 20 rupees month. Okay, पहले ये 3 महीने होता था, पहले 3 महीने का ट्रायल देता था शॉपिफाई की, अब लेकिन वो 1 महीने का हो गया, लेकिन हमारा 1 महीने में काम चल जाएगा। मैंने जितने भी लोग देखे हैं वो 1 महीने के अंदर अर्निंग करना स्टार्ट कर देते हैं। और अगर आप अर्निंग करना स्टार्ट कर दो तो 1500 रुपए एक स्टोर के लिए देना कोई बड़ी बात नहीं है। आप दुकान भी लेते हो ना फिजिकल स्टोर में, उसका किराया कितना कितना होता है, 50,000 लाख रुपए, कई बार 10-10 लाख भी होता है। यहाँ पे आपको ऑनलाइन स्टोर रेडी हो रहा है और आपको सिर्फ 1500 रुपए करने हैं। So I don't think like बहुत ज्यादा बड़ी अमाउंट है, लेकिन मैंने आपको हैक बता दिया है, सब आपको भी लाइव दिखाऊंगा करके। आप जैसे 45 दिन होता है दूसरा स्टोर बनाइए। अब यहाँ पे एक हमने डमी ईमेल बना रखी है, एकम।
सेम गाइज अगर आप फॉलो करोगे तो अच्छा रहेगा, ठीक है। अभी मैं साथ साथ में क्वेश्चंस भी लेते जाऊंगा ताकि सब क्लियर रहे। एक लैपटॉप ले लीजिए आपने साथ और साथ साथ फॉलो कीजिए, तो अगर आपको जो भी डाउट्स आएंगे वो हाथ के हाथ आपके क्लियर हो जाएंगे। सो यहाँ पे हमने अपनी ईमेल आईडी डाल दी, start free trial. Okay, let's get started. Which of this best describe you. आप सब स्टार्ट कर रहे होंगे, ओके, बिगिनर्स होंगे, आप में से कई एडवांस भी होंगे, क्योंकि हमारा जो फोर वीक लॉन्च पैड है एडवांस लोग भी ज्वाइन करते हैं, लेकिन मैं ये डाल रहा हूँ स्टार्टिंग में, I am starting new. Okay, online store पे हम सेल करने वाले हैं। नेक्स्ट, थोड़ा सा इसे मैं नीचे कर लेता हूँ। Dropshipping प्रोडक्ट सेल करने वाले हैं हम। आप लाइक जो भी आपका प्रोडक्ट हो, डिजिटल प्रोडक्ट तो आप में से किसी का होगा नहीं, सर्विस भी नहीं होगा, ठीक है। प्रोडक्ट आई बाय और मेक माई सेल्फ। अगर आप खुद मैन्युफैक्चर हो, आपका खुद का प्रोडक्ट है, तो आप फर्स्ट वाला सेलेक्ट कर लो। अगर dropshipping करने वाले हो, मतलब आपके पास कोई प्रोडक्ट पहले से होने नहीं वाला है, आप सप्लायर ढूंढोगे, ठीक है, इंडिया मार्ट से या फिर रोपोसो आप यूज करोगे। सो ये आपको जब सेलेक्ट करना है। एंड 90% जो भी हमारी ऑडियंस है वो dropshipping करने वाली है, सो हम dropshipping प्रोडक्ट्स कर लेते हैं सेलेक्ट। लोकेशन कहाँ होगी, इंडिया होगी। नेक्स्ट, ओके, अब हमें साइन अप विद गूगल करना होगा। साइन अप विद गूगल पे क्लिक करा हमने, हमारी ईमेल आईडी आ गई, हमने क्लिक कर दिया इस पे। अब ये दो मिनट लेगा और हमारा स्टोर रेडी हो जाएगा। सो गाइस पानी की बोतल ले लीजिए, सेशन लंबा होने वाला है। एंड अगर आपने लैपटॉप साथ साथ फॉलो नहीं कर रहे हो तो एक नोटपैड ले लीजिए, ठीक है, उस पर लिखते रहिए स्टेप्स जो भी है ना, तो आपके लिए इजी रहेगा। क्वेश्चन अपने क्वेश्चंस लिख लीजिए, जब मैं पूछूंगा क्वेश्चन है आपको तो आप पूछ सकते हो। तो हमारे यहाँ पे स्टोर रेडी हो चुका है, जैसा आप देखोगे दो मिनट भी नहीं लगे हैं। एंड अब हम आते हैं हमारे नेक्स्ट स्टेप क्या है, ठीक है। सो हमने यहाँ पे अपना साइन अप कर लिया स्टोर के लिए, शॉपिफाई के लिए। अब गाइस जो सेकंड चीज है मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि अब आपने एक जगह तो ले ली जहां पे आपकी दुकान होने वाली है, ठीक है, ये आपका ऑनलाइन स्टोर है। अब आपको चाहिए होगा इस दुकान के लिए एक एड्रेस। अगर हम ऑनलाइन वर्ल्ड में बोले तो वो एड्रेस होता है आपका डोमेन। एंड डोमेन के लिए गाइस सबसे बेस्ट वेबसाइट है नेमचीप। मैंने गूगल पे लिख दिया नेमचीप, नाम से पता चल रहा है नेमचीप, सस्ते में नाम मिल जाएगा आपको, ठीक है। लोग गोडैडी यूज करते हैं, गोडैडी पे लेकिन एक्सपेंसिव होता है, आप नेमचीप पे आओगे आपको सस्ते में हो जाएगा। अब मैं यहाँ पे एक डोमेन ले लेता हूँ। सो मैं ले रहा हूँ domain, okay, Manan store, okay. हम रेट देख लेते हैं क्या आएगा। सो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप डॉट इन ही लो, जैसे कि मनन स्टोर डॉट कॉम हमको मिल रहा है, मतलब हम यहाँ पे वर्ल्ड वाइड बेच सकते हैं, लेकिन हमें वर्ल्ड वाइड तो काम करना नहीं है, हमें इंडिया में करना है। अगर आपको वर्ल्ड वाइड में करना है तो डॉट कॉम रिकमेंड करूंगा मैं आपको। अगर हमें इंडिया में करना है तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा डॉट इन, ठीक है। अब डॉट इन आप देखोगे वो सस्ता मिलेगा, है ना, सौ रुपए का डिफरेंस आ गया। अब हम इसे ऐड टू कार्ट कर लेंगे। आप ये देखोगे छह सौ रुपए चेकआउट एंड यहाँ पे, और गाइस एक चीज और अच्छी होती है नेमचीप में, आपको दो महीने के लिए एक प्रीमियम ईमेल मिल जाती है। जैसे मेरा मनन स्टोर है ना, अब मैं यहाँ पे इसके आगे लगा सकता हूँ hello at rate Manan store dot in. तो सोचिए कितना प्रीमियम ईमेल मिल जाएगी दो महीने के लिए। फिर उसके बाद भी आपको बीस तीस रुपए महीने के देने होंगे एंड कुछ आप साल का पैकेज ले सकते हो, तीन चार सौ रुपए आपकी प्रीमियम ईमेल हो जाएगी। नहीं लेना आपके ऊपर है, ईमेल मैंडेटरी नहीं है, आप जीमेल भी यूज कर सकते हैं, बस एक अगर बिजनेस ईमेल बोलते हैं उसे होता है तो अच्छा रहता है। तो यहाँ पे हमारा डोमेन है, हमें कंफर्म ऑर्डर पे क्लिक करना है। एंड वैसे मेरा अकाउंट है लेकिन मैं एक नया अकाउंट आपको बना के दिखा रहा हूँ। अब मैं यहाँ पे यूजर नेम डाल दूंगा, I am Rahul Manan. Password, एक सेकेंड, आपको शायद दिखेगा नहीं तो डाल देते हैं।
First name Rahul, second name Manan, ठीक है, बस। ओके, यहाँ पे हमने क्रिएट अकाउंट पे क्लिक कर दिया। जब फर्स्ट टाइम करोगे जब भी आपको प्रोसेस फॉलो करना है, अगर आपका पहले से अगर नेमचीप पे अकाउंट होगा तो आपको प्रोसेस फॉलो करने की जरूरत नहीं है। सो हम कंपनी नेम में भी अपना ही नाम डाल देते हैं, Rahul Mannan के Rahul Mannan हमने डाल दिया। जॉब टाइटल हम सीईओ डाल देते हैं, ठीक है। एड्रेस लाइन हम दिल्ली डाल देते हैं, दिल्ली दिल्ली दिल्ली, मतलब भी आप अपना एड्रेस डालना, मैं आप अपना एड्रेस नहीं डाल रहा हूँ। ओके, सो मुझे पता है इससे कोई प्रॉब्लम होने नहीं वाली है। अब यहाँ पे ये हमारा, मैंने एक नंबर डाल दिया है, फैक्स नंबर डालने की जरूरत नहीं है। ओके, कंटिन्यू कंटिन्यू। अब यहाँ पे हमें अपनी कार्ड इन्फॉर्मेशन डालनी होगी। ओके, जिसके लिए मैं एक सेकंड के लिए स्क्रीन शेयर ऑफ करूंगा। ओके, ताकि कोई भी प्राइवेट इन्फॉर्मेशन लीक ना हो। I think आप समझोगे। सो गाइज यहाँ तक क्लियर चल रहा है ना सबको? एक आपको Shopify store setup करना है, बीस रुपए ही लगने हैं। आपको एक डोमेन लेना है। डोमेन बेसिकली क्या है, Shopify store आपकी दुकान है जो आपकी जमीन हो गई एक तरीके से ऑनलाइन वर्ल्ड में, और डोमेन आपका एड्रेस है। ओके, यूपीआई से नहीं होगा, नहीं ये यूपीआई से नहीं होगा, क्योंकि ये ना एक जैसे आप देख रहे हो डॉलर में पेमेंट जा रही है, तो ये कार्ड से ही होगा। पूरी सेफ वेबसाइट है, आप सर्च मार सकते हो नेमचीप के बारे में। जितने प्रोफेशनल लोग हैं सारे नेमचीप ही यूज करते हैं। गोडैडी तो बिगिनर्स यूज करते हैं। अगर आपको गोडैडी से लेना है कोई प्रॉब्लम नहीं है। बाकी मैं फॉलो जो भी स्टेप्स आपको सिखाने वाला हूँ वो नेमचीप से होंगे। आप गोडैडी से भी सेम स्टेप फॉलो कर सकते हो, सेम प्रोसीजर ही रहेगा। ओके, गोडैडी पे I think UPI का भी ऑप्शन होता है। होस्टिंगर से ले लो, किसी भी प्लेटफॉर्म से ले लो, बस हमें डीएनएस कुछ सर्वर्स चेंज करने होते हैं, सेम प्रोसेस रहेगा उनका। सो गाइस आपको बिल्कुल मैं चाहता तो ऊपर ऊपर से बता सकता था, लेकिन हम साथ साथ पूरा फॉलो करें ना, सबको क्लियर हो जाता है ना, एकदम प्रैक्टिकली होना चाहिए। जब तक आप भी अपना डोमेन ले सकते हो, साथ साथ फॉलो करोगे, मैं अगेन कह रहा हूँ अच्छा रहेगा। आप जो भी क्वेश्चन हो, जो भी आपको दिक्कत आ रही है, आप मुझसे पूछ सकते हो। तो स्क्रीन शेयर ऑन कर लेता हूँ, पेमेंट हो चुकी है। सो आप देखोगे यहाँ पे हमारी पेमेंट हो गई है, अब रेटिंग मांग रहा है ये। तो ये गाइज हमारा डोमेन, जैसा आप देखोगे Manan store dot in, okay, हमारा डोमेन हमें मिल चुका है। हमने दिए हैं छह सौ छियासठ रुपए इसके। एंड अब हम मैनेज करेंगे, इसे मैनेज पे आना है आपको। ओके, और यहाँ पे एडवांस डीएनएस है, आपको यहाँ पे आना होगा। आपको ये जो इन्फॉर्मेशन है अपने डोमेन की कभी किसी के साथ शेयर नहीं करनी है। मैं आपको लाइव दिखा रहा हूँ, मतलब कोई और चाहे तो मेरा डोमेन लाइक रीडायरेक्ट कर सकता है। ओके, सो प्रॉब्लम होती है चीजें दिखाने में, लेकिन कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पे हम कम ही लोग देख रहे हैं, ज्यादा लोग नहीं है, सो इसलिए मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ ताकि आपको प्रैक्टिकली चीजें समझ आए। अब हमें इस पेज को यहीं छोड़ देना है, जब भी हम कनेक्ट करेंगे डोमेन, जब हम समझेंगे इस चीज को। ओके, सो अब आगे बढ़ते हैं। प्लान हमने पिक कर लिया है, पहले क्वेश्चंस ले लेते हैं, किसी के क्वेश्चंस हो तो। सो, किसी को गाइस कोई डाउट है आपको Shopify store में और अपना डोमेन में कोई डाउट है? अगर डोमेन डॉट स्टोर या डॉट इन दोनों में से कौन सा अच्छा रहेगा? आप डॉट स्टोर ले सकते हो, वर्ल्ड वाइड चल जाता है। डॉट शॉप ले सकते हो, वर्ल्ड वाइड चल जाता है। डॉट इन ले सकते हो, ओके, इंडिया में चल जाता है। डॉट कॉम ले सकते हो, पूरे वर्ल्ड में ही चलेगा, इंडिया इंडिया हर जगह चलेगा। सो, कोई दिक्कत नहीं है, बस वैसे मत ले लेना डॉट यूएस है ना, वो यूएस में ही है। डॉट पी के वो पाकिस्तान के लिए है, ऐसे डोमेन मत लेना। सर कार्ड कौन सा चाहिए, मेरे पास नहीं है। कार्ड नहीं है आपके पास तो आप यूपीआई से कर लो, आप गोडैडी से ले लो, आपको सौ रुपए महंगा मिलेगा। यहाँ पे कार्ड की जरूरत पड़ेगी आपको। अब गोडैडी पे सौ रुपए महंगा है, एक सेकंड में दिखाऊं आपको, गोडैडी पे देख लेते हैं। सो अगर हम गोडैडी पे आ जाए, गोडैडी, अब मैं मनन स्टोर्स।
मैंने एस लगा दिया आगे ताकि हमें पता चले। ओके अच्छा इस पे ऑफर चल रहा है, ठीक है। मनन स्टोर डॉट इन आप देखोगे सात सौ रुपए का डिफरेंस और जीएसटी भी लगेगा इसके बाद। तो ये तो है ही, क्योंकि ये कंपनी इंडिया में भी रजिस्टर्ड होगी तो इस वजह से जीएसटी भी लगेगा। तो अगर यहाँ पे डॉट कॉम काफी सस्ता मिल रहा था, एक ऑफर चल रहा है आई थिंक इनका, हाँ सो एक ऑफर चल रहा है, जो भी फर्स्ट टाइम यूजर होगा, ठीक है, उसे एक रुपए का मिल जाएगा डोमेन। जैसे मनन डॉट स्टोर आप देखोगे वैसे तेरह सौ रुपए कुछ है, लेकिन first year only, then first year only with three, नहीं नहीं ये एक रुपए शायद कुछ इनकी होगी, देखो अगर वो लग रहा है मुझे लूप होल लग रहा है इसमें। Continue, full domain protection. So यहाँ पे बहुत सारी अपसेल्स देते हैं, इसलिए मुझे गोडैडी पसंद नहीं है। अब फुल डोमेन प्रोटेक्शन आप देखो साढ़े पांच सौ रुपए का, नेम चिप सब कुछ देता है आपको, आपको कोई ये सब अलग से सेलेक्ट करने की जरूरत नहीं है। सो आप यहाँ पे देखिए, ठीक है, सो हम ये करते हैं कंटिन्यू, कंटिन्यू टू कार्ट। तो आप देखिए यहाँ पे अगर मैं वन ईयर कर रहा हूँ तो हाँ वन ईयर आप देखिए साढ़े नौ सौ रुपए का। ये वो एक वो इनका लूप होल था कि लूप होल कहेंगे उसको, मतलब एक स्कीम है एक तरीके से कि हाँ भाई तीन साल का लोगे तो एक रुपए फर्स्ट ईयर का पड़ जाएगा जो भी इनके चल रहा है। तो इसलिए मैं रिकमेंड नहीं करता गोडैडी। आपके सामने आप देखो वहां दिखा देते एक रुपए, और हम जब चेकआउट पेज पे आए तो आप देख ही सकते हो। उसके बाद अलग अलग चीजें सेल करते हैं। बाकी सौ रुपए ही महंगा, अगर आप, आपके पास कार्ड नहीं है तो यूपीआई से आप गोडैडी यूज कर सकते हो, ठीक है। होस्टिंगर होस्टिंगर सब यूज कर सकते हो आप। स्क्रीन शेयर बंद करता हूँ, सब क्लियर है गाइस यहाँ तक। Shopify store का गोडैडी डॉट कॉम का सेल लगता है फॉर वन ईयर, ठीक है। गोडैडी से पंद्रह सौ रुपए लगता है फॉर, हाँ वही मैं कह रहा था। कौन सा कार्ड चाहिए, कोई भी आपका नॉर्मल कार्ड, मैं तो इंडियन कार्ड यूज कर रहा हूँ। अगर मैं आपको दिखाऊं, ये देखिए एच डी एफ सी का एक कार्ड है, ये यूज करा है मैंने अभी अभी। सो कोई ऐसे कार्ड का वो रिक्वायरमेंट नहीं है। नेम क्या रखें, सो ठीक है, ये अच्छा क्वेश्चन है, नेम क्या रखें डोमेन का। जैसे दो तरीके के नेम रख सकते हो आप। पहला हो गया एक आप जेनरिक नेम रख दो, जैसे मस्ट ग्रैब है ना, उसमें हम किसी भी तरीके का सामान बेच सकते हैं। स्टार्टिंग में यही रख, यही रिकमेंड करूंगा कि आप एक जेनरिक डोमेन का नाम रखो, है ना, जिस दुकान पे आप सारा सामान बेच सको, हर चाहे गैजेट हो चाहे लाइक होम डेकोर का हो, किसी भी तरह का सामान बेच सको, ब्यूटी के सामान, है ना, ताकि आप भन ना जाओ। अगर आप एक होता है नीश डोमेन, है ना, अब जैसे मैं कुछ ले लूं कार स्टोर, अब मैं कार का सामान ही बेच पाऊंगा, मैं कहूँ ब्यूटी स्टोर तो ब्यूटी का सामान ही बेच पाऊंगा। ये नीश स्टोर होते हैं, लेकिन इन पे ट्रस्ट ज्यादा बनता है। अगर आप देखोगे कोई डॉक्टर है जो सिर्फ पर्टिकुलर चीज का डॉक्टर है, मान लो घुटनों का डॉक्टर है, तो उस पर ज्यादा ट्रस्ट करोगे। एक है जेनरिक डॉक्टर, उस पर कम ट्रस्ट होगा ना। सो यही स्टोर्स में भी होता है, अगर नीश स्टोर होगा तो लोगों को ज्यादा ट्रस्ट होगा आपके स्टोर पे, जेनरिक होगा थोड़ा कम ट्रस्ट होगा। सो ये है। बाकी आप स्टार्टिंग में आप कर रहे हो तो स्टार्टिंग में आप जेनरिक नेम ही रखो जिसपे आप सारा सामान बेच सको। फिर आपको एक प्रोडक्ट मिल जाए कि हाँ भाई ये प्रोडक्ट मेरा चल रहा है और मुझे एक दो करोड़ की सेल दे रहा है महीने की, फिर आप उस पर्टिकुलर प्रोडक्ट के ऊपर, उस जो कैटेगरी है उसके ऊपर एक स्टोर बना लो अलग से, उसे स्केल करो, फिर आपकी और ज्यादा कन्वर्जन रेट्स बढ़ेंगे। एसबीआई कार्ड चलेगा, हाँ, बिल्कुल सारे कार्ड चलेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। नहीं हो तो गोडैडी यूज कर लीजिए। आगे बढ़ते हैं। सो यहाँ पे हमारा प्लान सेलेक्ट हो गया है। अब हमें कुछ और सेटिंग्स के बारे में बात करते हैं हम। ओके, सो सबसे पहले आपको आ जाना है, जैसे आप अपने स्टोर पे हो ऐसा आपको इंटरफेस दिखेगा। ओके, आपको यहाँ पे कुछ छेड़ना नहीं है, जैसे अभी ये चीजें है ना, ब्राउज प्रोडक्ट, सोर्सिंग एप्स, ये सब कुछ नहीं छेड़ना, आपको यहीं पे रहना है। ये आपका स्टोर बन चुका है और कुछ मत कीजिए, ठीक है। ये सब अलग अलग स्टेप्स बोलता है शॉपिफाई, आपको कुछ नहीं सुनना है, इसे हटा दीजिए। आपको आना है माई स्टोर पे, ये आपको ऊपर दिख रहा है माई स्टोर, आपको इस पे क्लिक करना है, मैनेज अकाउंट पे आ जाना है आपको।
अब मैनेज अकाउंट पे आके आपको दो सेटिंग्स, एक जनरल और एक सिक्योरिटी। जनरल में गाइज आप ये अपलोड कर सकते हो अपने जो भी फोटो आप चाहो प्रोफाइल पे लगाना। आप यहाँ पे फोन नंबर आपका ऐड नहीं होगा तो फोन नंबर आप ऐड कर लो। सो मैं यहाँ पे ऐड कर रहा हूँ, आप भी साथ साथ फॉलो करो। नंबर हमने ऐड कर दिया है। अभी ये हमने कनेक्ट कर रखा है गूगल से, तो यहाँ पे वो शो कर रहा है। एंड हम सिक्योरिटी पे आ जाते हैं, जनरल की सेटिंग हमारी हो गई। अब यहाँ पे कुछ और ऑप्शन है। अब हम पासवर्ड बनाना चाहें तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप अपनी जो भी जीमेल आईडी के भरोसे मत रहिए, एक पासवर्ड भी बना लीजिए। तो क्रिएट पासवर्ड पे क्लिक कीजिए, एक पासवर्ड भी सेट कर लीजिए ताकि कल को आपकी जीमेल आईडी में कुछ प्रॉब्लम हो तो आपको स्टोर ऐसा ना हो कि आप एक्सेस नहीं कर पा रहे हैं ना। तो एक पासवर्ड क्रिएट करना जरूरी है, तो पासवर्ड क्रिएट कर लीजिए। सेकेंडरी ईमेल डालना चाहो सेकेंडरी ईमेल डाल सकते हो। टू स्टेप ऑथेंटिकेशन है जिससे कि आपकी और सिक्योरिटी बढ़ जाएगी, बढ़ जाएगी आपके स्टोर की, है ना, कि आपको एक ओटीपी आएगा उसके बाद ही आप अपने स्टोर में लॉगिन कर पाओगे। आपको करना है तो आप कर सकते हो, बाकी आपको कंप्लीट गाइड करना लाइक मेरा फर्ज है। ओके, आप ये ना कहो ना कुछ मिस कर दिया। सो आगे बढ़ते हैं। सो हमारे दो स्टेप क्लियर हो गए मैनेज अकाउंट का, ठीक है, कि पासवर्ड बनाना जरूरी है, आप सिर्फ अपने जीमेल अकाउंट के भरोसे मत रहिए। अब जो गाइस हम थर्ड स्टेप पे आ जाते हैं, स्टोर सेटिंग्स। तो ये चीजें कुछ हैं जो आपको सेटिंग्स आपको करनी होंगी स्टार्टिंग से ही। आपको सेटिंग पे आ जाना है नीचे, मैं इसे नीचे करता हूँ। आप देखोगे आपको अपने स्टोर पे यहाँ पे बॉटम लेफ्ट कॉर्नर में आपको एक सेटिंग का ऑप्शन दिखेगा, आपको इस पे क्लिक करना है। और फिर यहाँ पे आप देखोगे माई स्टोर लिखा हुआ आएगा। सबसे पहले स्टोर डिटेल्स, आपको स्टोर डिटेल्स फिल करनी है। यहाँ पे मैं स्टोर का नाम डाल दूंगा Manan store, store phone number डाल दूंगा अगेन, ईमेल आईडी। अब आप ईमेल आईडी अगर मान लो हमने नेमचीप से लिया है तो यहाँ पे अपनी प्रोफेशनल ईमेल आईडी डाल सकते हैं। ओके, जैसे कि hello at the rate Manan store, hello at the rate Manan store dot in. So ये मैं बाद में बना लूंगा, इसलिए मैंने अभी से फिल कर दिया। अब यहाँ पे आपका बिलिंग इन्फॉर्मेशन, सो ये आप डाल सकते हो, लेकिन अभी हम डाल लेंगे जब प्लान सेलेक्ट करेंगे। सो यहाँ पे हमने बिलिंग इन्फॉर्मेशन में कुछ नहीं करना। अब यहाँ पे एक और ऑप्शन आपको दिखेगा, आप नीचे आओगे, ये सारे ऑप्शन आपको ऐसे रहने देने हैं एज इट इज। तो ऑर्डर आईडी पे अब गाइज ये क्या है, प्रीफिक्स, अगर हम इसे देखेंगे तो यहाँ पे आप अपने स्टोर को एक अलग से लाइक जो ऑर्डर आईडी आएगी ना उसका एक कुछ लिख सकते हो। जैसे मान लो मस्ट ग्रैब था मेरा एक स्टोर, तो एम जी लिख दिया मैंने। अब जो ऑर्डर नंबर जनरेट होगा वो एम जी, जैसे एक हजार से स्टार्ट होती है इनकी सीरीज, तो एक हजार एक, एक हजार दो, एक हजार तीन, सो ऐसे। सो अगर आपके मल्टीपल स्टोर्स हो जाएं फ्यूचर में, जो कि होंगे ही, तो आपको ऐसे अलग अलग स्टोर का, जैसे मेरा मस्ट ग्रैब एक स्टोर है तो मस्ट ग्रैब कर दिया, एक कोई और स्टोर है मान लो एम टी, तो एम टी कर दिया, जिससे कि मुझे पता चल जाएगा अच्छे स्टोर के ऑर्डर्स हैं। तो यहाँ पे हम स्टार्टिंग में अभी कर देते हैं मनन स्टोर है ना मेरा, तो एम एस कर देते हैं। ओके, अभी इसको हम सेव कर लेते हैं सेटिंग्स को। अब एक इंपॉर्टेंट स्टेप की बात करते हैं, प्लान्स। ओके, आपको प्लान सेलेक्ट करना होगा। जैसे देख रहे हो आप, बीस रुपए भी स्टार्टिंग में नहीं मांगता, तीन दिन का ट्रायल होता है, लेकिन आपका स्टोर एक्टिवेट नहीं होगा कि पासवर्ड प्रोटेक्टेड रहेगा आपका स्टोर जब तक आप प्लान को एक्टिवेट नहीं करोगे। तो आपको चूज प्लान पे क्लिक करना है। आप जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो बीस रुपए फॉर फर्स्ट मंथ, ओके, और उसके बाद आप देखोगे पंद्रह सौ रुपए यहाँ पे, तो पंद्रह सौ रुपए महीना है और स्टार्टिंग में आपके बीस रुपए महीना ही लगने हैं। सो हम यहाँ पे क्लिक कर देंगे सेलेक्ट बेसिक, एंड यहाँ पे हमसे इन्फॉर्मेशन मांगेगा। आप चाहे तो कार्ड से भी एक्टिवेट कर सकते हो, मैं यूपीआई से रिकमेंड करूंगा आपको। तो अब नीचे आप आओगे ए वन सेकंड, तो यूपीआई आपको दिख रहा है, यूपीआई पे हमने क्लिक कर दिया, सेटअप यूपीआई। सो मैं अपनी यूपीआई आईडी डाल रहा हूँ।
ओके सेंड। सब यहाँ पे वन सेकंड क्या, your store needs to have a valid phone number on file, update your phone number. I think phone number update नहीं है कुछ, तो फोन नंबर अपडेट कर रहा हूँ मैं। वन सेकेंड, मैनेज अकाउंट, ठीक है, यहाँ पे सही है, वेरीफाइड। अच्छा आई थिंक ये ऑलरेडी मैं यूज कर रहा हूँ, इस चक्कर में है, मैं दूसरा नंबर अपडेट करता हूँ यहाँ पे, फाइव एट नाइन टू, ठीक है, यहाँ पे हमारा डन है। अब हम आ जाते हैं वन सेकेंड, सेटिंग। थोड़ा बोर तो नहीं हो रहा ना गाइस, तो क्योंकि टेक्निकल चीजों में थोड़ा सा बोर होता ही है। हमने ये नंबर एक जगह और यूज कर रखा है, ठीक है, ये तो ठीक है नंबर। अब one second, plan, choose plan, basic plan, UPI setup, UPI, I think अब हो गया। वो यही था कि जो नंबर है वो यूज था पहले, ठीक है, क्लियर है, वेरिफिकेशन की दिक्कत नहीं थी, वो नंबर हमने पहले से यूज कर रखा है, तो एक नंबर वो नए नए अपडेट्स आते रहते हैं, तो एक नंबर हम बार बार यूज नहीं कर सकते, ये था, कोई प्रॉब्लम नहीं है। सो गाइज यहाँ पे अब एक मैंडेट आया मेरे फोन पे, अब मुझे इस मैंडेट को एक्सेप्ट करना होगा। जैसे कि अगर आपने कभी स्टॉक में इन्वेस्ट करा हो तो मतलब पैसे होल्ड हो जाएंगे ना, इनके पास रहेंगे, वो बैंक में होल्ड हो जाएंगे पैसे। So one second, app open हो रहा है, क्योंकि इस चीज का ना काफी लोगों को कंफ्यूजन रहता है, पांच हजार होल्ड हो जाएंगे, तो ये लाइव करके दिखा दूंगा मैं तो सबको हो जाएगा हाँ कि कटेंगे नहीं। सो गाइज यहाँ पे आप देखोगे कि यूपीआई का मैंडेट आ रखा है मेरे पास पांच हजार का। मैं स्क्रीन देखता हूँ, ठीक है, जैसा आप देख सकते हो पांच हजार का एक मैंडेट है। अब मैं मुझे इसे एक्सेप्ट करना होगा, ठीक है, आप देखोगे एक्सेप्ट, कंफर्म एंड पे, आपको डरना नहीं है, आपके पैसे कट नहीं रहे हैं, ठीक है, ये मैंने एक्सेप्ट कर लिया है, है ना, रिक्वेस्ट अप्रूव्ड सक्सेसफुली। सो हम यहाँ पे आ जाते हैं, मैं स्क्रीन ऑन कर देता हूँ, screen sharing, okay, your payment app request one time. So यहाँ पे हमारा डन हो चुका है। और अगर आप देखोगे, मैं आपको और, और चीजें दिखाऊं, यहाँ पे हमने पहले से भी कई बार ये चीजें हम कर चुके हैं कि हमने स्टोर बनाए हैं। यहाँ पे आप देखोगे पहले से ये तो भी एक्टिव है, वन सेकेंड, इसे भी आप ये देखोगे ये तो भी एक्टिव है। अब यहाँ पे आपके जो सेंट है ना, यहाँ पे आपके आ जाएंगे यूपीआई मैंडेट्स की। आप ये देखो अभी फर्स्ट वाला एक्टिव है जो आपके सामने करा है, उसके आप नीचे देखो सब रिवोक्ड हैं, कोई पैसे कटे नहीं है। अब मैं यहाँ पे आ जाऊं, इस पे मैंने क्लिक करा, ठीक है, अब नीचे वन सेकेंड, अब यहाँ पे रिवोक पे मैंने क्लिक कर दिया, अब ये रिवोक हो जाएगा। वन सेकेंड, मैंने ज्यादा जल्दी रिवोक कर दिया। Accept include, one second guys, कितनों का हो चुका है, कितनों ने अपना वेरीफाई कर लिया है, ठीक है। जैसे फोन मोबाइल नंबर पे सर अकाउंट में पैसे ना हो तो, अकाउंट में पैसे ना हो तो दिक्कत हो जाएगी। डन डन, हाँ ठीक है, वेट कर रहा हूँ, डन डन, यहाँ पे मनोज का डन हो चुका है। सो जैसे मैंने आपको दिखाया, आप रिवोक कर सकते हो, कोई आपको पैसों की टेंशन लेने की जरूरत नहीं कि आपके पैसे होल्ड हो गए हैं। सो हम यहाँ पे आगे बढ़ते हैं, इसे हम हटा देते हैं वन सेकेंड। पैसे ना हो तो, पैसे ना हो तो एक ऑप्शन होता है कार्ड का, कार्ड से आपके पैसे नहीं कटेंगे कोई भी, एक दो रुपए का आई थिंक वो मैंडेट लेगा, जिससे कि वो उसके अगेन परमिशन मिल जाएगी, वो आपके अकाउंट से पंद्रह हजार रुपए तक काट सकता है, पंद्रह हजार की परमिशन होगी कार्ड से। सो आप कार्ड से यूज करो, आपके पूरे पांच हजार रुपए कोई होल्ड नहीं होंगे, आपके बस एक दो रुपए कटेंगे। सो आप कार्ड यूज कर सकते हो, यूपीआई में तो होगा। कोर्स में मैं आपको अभी इसमें रोपोसो भी दिखाऊंगा, आपको इंडिया मार्ट भी दिखाऊंगा, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं। ओके, सो मैं यहाँ पे दोबारा से मैं स्क्रीन पे आ गया। सो होम पे चलते हैं, तो आगे स्टेप्स देखते हैं सबको। आई होप क्लियर हो अपना प्लान्स का। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, सेटिंग्स में आ जाते हैं दोबारा। सो यहाँ पे हमारी स्टोर डिटेल्स डन, प्लान वो हुआ नहीं है अभी, उसको हम छोड़ देते हैं। बाकी आप काफी लोगों का हो गया है, डन डन सबका लिखा हुआ आ रहा है। सेम ये प्रोसीजर रहेगा, मैंने जल्दी रिवोक कर दिया आपको दिखाने के चक्कर में। सो अब बिलिंग में आ जाते हैं। बिलिंग में आपका एड्रेस ऑटोमेटिकली नहीं आएगा अगर आप कार्ड से नहीं करोगे तो। आप यहाँ पे अपने बिलिंग इन्फॉर्मेशन डाल सकते हो। यूजर परमिशन, यूजर परमिशन की बात कर लेते हैं, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि अब मान लो कि आपके स्टोर पे जैसे कि काफी ज्यादा रेवेन्यू होने लग गया, तो आप क्या करोगे नेक्स्ट, कि सारा काम खुद करोगे? नहीं, आपको स्टाफ भी ऐड करना होगा ना जो ऑर्डर प्रोसेस करे, सब कुछ चीजें करे। तो आप यहाँ से उनको परमिशन दे सकते हो। जैसे आप देख सकते हो staff account select subscription plan inclusion staff. So ये मैंने प्लान सेलेक्ट नहीं करा तो इसलिए यहाँ पे दिखा रहा है। सो आपको यहाँ से आप जो पंद्रह सौ के प्लान में दो स्टाफ मेंबर्स ऐड कर सकते हो, उसके बाद बाकी दो में आई थिंक काम चल जाता है। आप सेम ईमेल आईडी शेयर कर सकते हो अगर उसके बाद भी आपको वो स्टाफ है तो, ठीक है। पेमेंट के भी आगे बात करते हैं, मैंने उसका अलग सेक्शन बना रखा है, ठीक है। चेकआउट की कर लेते हैं बात, चेकआउट पे चलते हैं। अब यहाँ पे आपको सबसे पहले क्या करना है, चेकआउट पे आपको फोन नंबर ईमेल ये सिलेक्टेड है, आपको नीचे ईमेल कर देना है ओनली। इससे क्या होगा, अगर आप फर्स्ट वाला सेलेक्ट रहने दोगे तो कस्टमर सिर्फ फोन नंबर के साथ भी चेकआउट कर सकता है, आपको ईमेल नहीं मिलेगी कस्टमर की, है ना। हमें तो ईमेल चाहिए, सो ईमेल होना बहुत जरूरी है। यहाँ पे हमने ईमेल सेलेक्ट कर दिया। अब show a link for customer to track there, नहीं, इसे हम अनसेलेक्ट कर लेते हैं। और ये वाला वैसे भी यूएस के लिए ही है, इंडिया के लिए है भी नहीं। अब फिर यहाँ पे customer information only require last name, नहीं, हमें फर्स्ट और लास्ट नेम दोनों चाहिए, खाली लास्ट नेम का क्या करेंगे, ठीक है। कंपनी नेम डोंट इंक्लूड रखना है आपको अनटिल अनलेस कि आपका कोई बी टू बी बिजनेस है। एड्रेस लाइन टू <clears throat> आपको इंक्लूड नहीं करनी है, दो दो एड्रेस लाइन किसी की नहीं होती, ठीक है। So shipping address and phone number don't include, one second, required shipping address and phone number हमें रिक्वायर्ड करना है, हाँ ठीक है, रिक्वायर्ड ही रहने देना है आपको। अब मार्केटिंग प्री सिलेक्टेड कर दो इसको। अब यहाँ पे क्या होगा कि आप ईमेल भेज पाओगे अगर आप इसे प्री सिलेक्टेड रखोगे, वरना कस्टमर चूज कर सकता है, लाइक आप उसे ईमेल भेज सकोगे या नहीं भेज सकोगे ना, इसे आप लाइक डिफॉल्ट पे प्री सिलेक्टेड ही रखो। शो टिपिंग एट चेकआउट, मतलब कोई टिप देने नहीं वाला इंडिया की तो सीओडी मार्केट है, सो ऑप्शन इरेलीवेंट है इंडिया के लिए। Use shipping address as a billing address by default, ठीक है। Use address auto completion validate shipping address. I think हमें इसको शिपिंग एड्रेस को हमें अभी मैं देखूंगा चेकआउट पेज पे जाके जब हम वेरीफाई करेंगे सारी चीजें, अभी हम इसे डोंट इंक्लूड पे रहने दे रहे हैं, ठीक है। ये थोड़े ऑप्शंस ना यहाँ पे चेंज हो गए हैं, फोन नंबर भी होता था पहले, काफी चीजें यहाँ पे चेंज हैं, ये अपडेट होती रहती हैं चीजें, तो अभी हम इसे वैसे रहने देते हैं डोंट इंक्लूड पे, उसके बाद अभी आगे देखेंगे। Okay, order processing don't fulfil, आपको जो भी सारे ऑर्डर्स हैं खुद से फुलफिल करने हैं, ऑटोमेटिकली फुलफिल मत करवाइए। Okay, so automatically archive the order, okay इसे रहने देते हैं, यहाँ पे कोई हमें कुछ करने की जरूरत नहीं है।
सो यहाँ पे हमारा ये डन हो चुका है। मैं एक बार स्टोर देख लेता हूँ। अच्छा, ऑनलाइन स्टोर पे आके आप स्टोर चेक कर सकते हो। हम यहाँ मनन स्टोर पे आ गए। ये सारे डमी प्रोडक्ट्स हैं, हमें पहले प्रोडक्ट डालना होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। कुछ कुछ चीजें जब ये हम सारे प्रोडक्ट्स डालेंगे तो हो सकता है कुछ चेंजेस हमें करने पड़े, वो भी हम आगे करेंगे। सब कुछ आपके सामने लाइव ही होने वाला है। सो अब यहाँ पे हम चेकआउट पे आ चुके हैं। कस्टमर अकाउंट पे कोई काम नहीं है हमको। शिपिंग एंड डिलीवरी, अब यहाँ पे हमें एक चीज करना बहुत जरूरी है। अब हमें आ जाना है जनरल पे, इस पे हमें क्लिक कर लेना है। ओके, एंड यहाँ पे हमें इंटरनेशनल वाले को हटा देना है। इंटरनेशनल हम नहीं काम कर रहे हैं, हम सिर्फ इंडिया में कर रहे हैं। अब यहाँ पे आप इसे एडिट कर दो शिपिंग रेट को, कि जो एक स्टैंडर्ड है वो फ्री है, और एक और शिपिंग आप डाल सकते हो कि एक्सप्रेस डिलीवरी। ठीक है, इसके आप पैसे ले सकते हो कि हाँ भाई चालीस रुपए एक्स्ट्रा एक्सप्रेस डिलीवरी के। स्टैंडर्ड हमारी फ्री है और एक्सप्रेस डिलीवरी अगर आपको करानी है चालीस रुपए काफी लोग सेलेक्ट करते हैं, तो इसे हम रहने देते हैं। अगर आप डिफॉल्ट, अगर आप जो, जो शॉपिफाई का चेकआउट सिस्टम इस्तेमाल करोगे तो ये ऑप्शंस आएंगे, लेकिन हम रिलीज का करने वाले हैं, ये इरेलीवेंट चीज है, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ कि कई लोग रिलीज का सीओडी फॉर्म इस्तेमाल नहीं करेंगे। अगर आपको कंफ्यूजन हो रही है थोड़ी देर बने रहिए, जैसे जैसे चीजें क्लियर होते जाएंगी आपको समझ आते जाएगा। अभी बैक एंड का काम है तो थोड़ा बोरिंग है। ओके, हमने यहाँ पे सेव कर लिया, सेव करना नहीं भूलना है। टैक्सेस एंड ड्यूटीज इसको ऐसे ही रहने देना है। ओके, यहाँ पे दिखा रहा है टैक्स कलेक्ट कर रहा है, लेकिन हम जब प्रोडक्ट पेज बनाएंगे वहां पे हम इसे हटा देंगे। सो पॉइंट ऑफ सेल ये सब कुछ हमें यहाँ पे काम नहीं है क्योंकि हमारा ऑफलाइन नहीं है ये काम। ठीक है, एप्स एंड सेल चैनल की बात करेंगे हम, हाँ, जब हम ऐप इंस्टॉल करेंगे। सो अभी इसे रहने देते हैं। डोमेन, अब डोमेन आपको कनेक्ट करना सिखाता हूँ। शॉपिफाई डिफॉल्ट पे आपको डोमेन देता है, जैसा आप देखोगे ये अभी हमारे स्टोर का डोमेन है, अजीब सा। आप सोचिए आपके सेकेंड आपके स्टोर का जो नाम है ऐसा होगा तो कैसा लगेगा ना, कोई आ रहा है आपके स्टोर पे, ये आपके वन सेकेंड, ये देखिए ये आपके स्टोर का नाम है, सो कैसा अजीब लगेगा आपको, है ना। सो आपको एक प्रोफेशनल डोमेन लेना, इसलिए मैंने आपको स्टार्टिंग में बता दिया जरूरी है। हम कनेक्ट करते हैं इसको, कनेक्ट एग्जिस्टिंग डोमेन, हम नाम डाल देंगे Manan store dot in, next, verify connections. Okay, यहाँ पे आप देखोगे, सो हमें एक ए रिकॉर्ड ऐड करना है, एक सी नेम रिकॉर्ड। सो हम यहाँ पे इसे कॉपी कर लेते हैं, ए को सबसे पहले ए रिकॉर्ड डालते हैं। आपको आ जाना है वही जहां पे मैंने आपको बताया था कि आप सबसे पहले आप डोमेन लिस्ट में, जब आपकी डोमेन लिस्ट आ रही होगी, वन सेकेंड, ये आप यहाँ पे आए लैंड करोगे जैसे आपके डोमेन आप ले लोगे। ठीक है, सो आपको मैनेज पे क्लिक करना है, जैसे मैंने आपको बता दिया था। एडवांस डीएनएस पे जाना है आपको। ओके, एंड हम सबसे पहले यहाँ पे ए रिकॉर्ड ऐड कर रहे हैं, इन्हें आप डिलीट कर दो, delete action, add new record, a record, at the rate, उसके बाद करंट आईपी, सेकेंड, करंट आईपी, उसके बाद रिक्वायर्ड वैल्यू, अच्छा करंट, सॉरी गलती कर दी मैंने, वन सेकेंड। अभी हमारी ये है, अभी हमने ये डाली है। सी नेम रिकॉर्ड ऐड करेंगे एक, ए रिकॉर्ड ऐड हो चुका है, one second, add new C name record W W and copy. Same process आपको फॉलो करना है, सिंपल है, ठीक है। जैसा आपने देखा ये हमारा हो चुका है, हमने ए रिकॉर्ड डाल दिया, ठीक है। होस्ट हमने यहाँ आप देख सकते हो, सेम आप वैल्यूज डाल दीजिए, आपको यहाँ पे भी दिख रहा है सेम वैल्यूज हमने कॉपी कर दी है। ओके, एंड वेरीफाई कनेक्शन करेंगे दोबारा। अब आप ये देखिए हमारा डोमेन इतनी जल्दी कनेक्ट हो गया, पहले इसमें एक घंटा तक लग जाता था, लेकिन आज पता नहीं शॉपिफाई को दिख गया कि भाई हम ऑनलाइन सिखा रहे हैं, तो इसने हाथ के हाथ ऐड कर दिया है। अब यहाँ पे अभी एसएसएल पेंडिंग है, ये अपने आप हो जाएगा। सो हम इसे व्यू करते हैं हमारे स्टोर को, पासवर्ड प्रोटेक्टेड है अभी दिखा रहा है वो हमारा, लेकिन जो डोमेन है वो कनेक्ट हो चुका है। सो अभी हम आगे बढ़ते हैं। डोमेन आई थिंक सबको क्लियर है डोमेन का। चल I create domain name in GoDaddy. GoDaddy में बना सकते हो, जैसे मैंने बताया आपको, कोई सा भी डोमेन प्रोवाइडर हो, गोडैडी, होस्टिंगर, आप कहीं से भी डोमेन ले सकते हो। आपके जैसे कि जब आप Shopify store बनाओगे तो आपके में अलग जो भी आईपीज वाईपीज आ रही है ना, मेरी कॉपी मत करना वरना मेरे स्टोर पर रीडायरेक्ट हो जाएगा आपका डोमेन। सो वो आप अपनी जो भी आपकी आईडीज होंगी वो आपको फिल करनी है, जो भी आपका डोमेन प्रोवाइडर होगा। मैं नेमचीप यूज कर रहा था, नेमचीप सबसे सस्ता है इसलिए मैंने आपको नेमचीप बताया, मैं अभी ये यूज करता हूँ। होस्टिंग आपको नहीं लेनी है, यही फायदा है। अगर वूकॉमर्स से करते हैं तो आपको होस्टिंग लेने की जरूरत होती है, होस्टिंग होस्टिंग कुछ नहीं लेनी, बस आपका Shopify store आपको लेना है, बीस रुपए महीने लगा के रेडी है। उसके बाद आपको डोमेन लेना है जो आपका एड्रेस है दुकान का। वैसे शॉपिफाई दे रहा है आपको एक डोमेन, लेकिन वो डोमेन मैंने आपको दिखाया कितना अजीब सा है, है ना, मनन स्टोर डॉट इन, तो कितना सही लग रहा है। वूकॉमर्स एक वर्डप्रेस, अगर आप वर्डप्रेस से अपना e-commerce store बना रहे हो तो वूकॉमर्स एक प्लगइन लगती है, तो पहले यही यूज होता था। इसमें आपको होस्टिंग भी लेनी है, चार पांच हजार होस्टिंग में लगेंगे, डोमेन में लगेंगे, प्लस बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड होती थी, ठीक है, ज्यादा ट्रैफिक आ जाए तो क्रैश हो जाती है, तो वो अलग टॉपिक है, मतलब वो सही नहीं है। शॉपिफाई सबसे बेस्ट है, ये मैं आपको बता रहा हूँ। होस्टिंग मैं ले रखा हूँ, पता नहीं क्या करूँ। जहां भी आपने डोमेन लिया है आप डीएनएस सेटिंग में चले जाइए और जो मैंने आपको बताया ए रिकॉर्ड और सी नेम रिकॉर्ड, ये आप चेंज कर लीजिए। सर ईमेल कौन सा यूज करना है, ईमेल अपना पर्सनल यूज कर लो। मेरे पास जैसे मतलब नेमचीप फ्री में देता है दो महीने की ईमेल, तो मैंने वो यूज कर ली है। अब जैसे मैं आपको दिखाऊं, वन सेकेंड, एडवांस्ड में आ गए हम, प्राइवेट ईमेल। अब जैसा आप देखोगे, जैसे प्राइवेट ईमेल में आया तो मैं स्टार्ट फ्री ट्रायल कर सकता हूँ। ओके, अब जैसे आप देखोगे मुझे दो महीने के लिए फ्री, कोई पैसे नहीं देने, ईमेल मिल रही है। अब यहाँ पे स्टार्टर वाला पैक ले, पैक ले लूंगा, उसके बाद आप देखोगे साठ रुपए महीना बोल रहा है ये, ठीक है। Use domain I own with Namecheap. अब मनन स्टोर हम सेलेक्ट कर लेंगे, कंटिन्यू। जैसा आप देखोगे फ्री है, ठीक है।
Confirm order, pay now, okay pay now हमने कर दिया। ये देखिए फ्री की मतलब हमारी ईमेल आईडी है और गोडैडी इसी के आपसे काफी पैसे ले लेगा। यहाँ पे आपको दो महीने फ्री मिल रही है और दो महीने में मैं अगेन कह रहा हूँ कि आप अच्छी खासी इनकम करने लग जाओगे। तो जब तक आपको फ्री में चीजें मिल रही है क्या दिक्कत है ना, एक प्रोफेशनल ईमेल आईडी हो जाएगी। बाकी आपके ऊपर आप कोई सा भी लाइक यूज कर सकते हो डोमेन प्रोवाइडर। ये देखिए हमारी रेडी है। अब क्रिएट मेल बॉक्स पे क्लिक करना है, क्रिएट मेल बॉक्स। अब यहाँ पे जैसा आप देखिए मैंने आपको बताया था, मैंने मेल डालती हेलो कर दिया, hello at Manan store, second ये लोअर केस कह रहा है, hello at Manan store. अब यहाँ पे मैं पासवर्ड डाल दूंगा, ओके सेव चेंजेस। और यहाँ पे हमारी सक्सेसफुली एक ईमेल आईडी बन गई है फ्री में, वो भी कोई पैसे नहीं लगे। और यहाँ पे डन, जैसा आप देखोगे यहाँ पे शो कर दिया, ठीक है। जैसे कि मैं आपको बता रहा था, कोई मेरा फायदा नहीं है, आप नेमचीप यूज करो, कोई भी यूज करो, आपके ऊपर है। बस आपको एक ईमेल आईडी फ्री में मिल रही है, सस्ता डोमेन मिल रहा है आपको, और क्या चाहिए। इज एसएसएल रिक्वायर्ड? नहीं, एसएसएल रिक्वायर्ड नहीं है, वो शॉपिफाई देगा। अभी वो पेंडिंग, अभी भी नया डोमेन डाला है इसलिए वो पेंडिंग दिखा रहा था। कोई एसएसएल वेसएल कुछ लेने की जरूरत नहीं है, बस आपको डोमेन लेना है और Shopify store आपका बीस रुपए लगा के रेडी है। ईमेल आईडी क्या चाहिए? ईमेल आईडी कुछ भी, जैसे मैं आप जीमेल आईडी बना लो, वो ईमेल आईडी आप यूज कर सकते हो। पहले कितने पैसे कटेंगे आपके? बीस रुपए कटेंगे सबसे पहले। पांच हजार जो मैंने बताया होल्ड हो जाएंगे, आप रिवोक कर लो, जैसे मैंने आपके सामने रिवोक करा है, ठीक है। और बस आपको और कोई पैसा नहीं लगने। यूजर नेम ऑलरेडी फाउंड बता रहा है तो कोई दूसरा यूजर नेम डाल लो। ओके आगे बढ़ते हैं। Shopify account डिलीट कर सकते हैं बिल्कुल वन मंथ के बाद। सो आगे हमारा शिपिंग एंड डिलीवरी हो गया, एप्स डोमेन हो गया, हमारा पॉलिसीज की बात कर लेते हैं अब। ओके पॉलिसीज काफी इंपॉर्टेंट है। सो ये गाइज अब आपको नीचे आ जाना है। वन सेकेंड मैं इसको नीचे कर देता हूँ थोड़ा। आपको नीचे पॉलिसीज दिखेंगी, इस पर आपको क्लिक करना है। अब ये पॉलिसी आपके लिए खुद ही जनरेट कर देगा टेम्पलेट से, क्रिएट फ्रॉम टेम्पलेट, ये आपकी पॉलिसीज बन गई है। देखिए जो भी हमने ईमेल आईडी डाली थी यहाँ पे सब मेंशन हो जाएगी। Okay create from template, privacy policy बन गई। अब ये कुछ चीजें बता रहे हैं, यहाँ पे हमें डेट इंसर्ट करनी होगी, जैसे कि आज है तेरह मई, तो तेरह चार दो हजार चौबीस हमने डाल दी, ऊपर का हम डिलीट कर देते हैं। वैसे तो कोई आपकी पॉलिसीज देख नहीं रहा, लेकिन अगर आपको पेमेंट गेटवे चाहिए तो रेजर पे या जो भी आप पेमेंट गेटवे यूज करोगे वो देखेंगे, तो आपको देखना होगा। तो ये कुछ चीजें हैं, आपको सिंपली आप क्या कर सकते हो मैं आपको बता रहा हूँ। आप ये भी छोड़िए, अगर आपको मस्ट ग्रैब डॉट इन पे आ जाओ आप, आपको पेमेंट गेटवे लेने में भी दिक्कत नहीं होगी। ये जो पॉलिसी यहाँ पे मैंने बना रखी है ना, privacy policy for example, copy कर लो सिंपल, नाम बदल देना बस, ठीक है। जो भी आपका लाइक नाम होगा, अगर आप बिना जीएसटी के कर रहे हो तो आप अपना नाम डाल सकते हो, अगर आप जीएसटी के साथ कर रहे हो, प्रोप्राइटरशिप है तो अपने फर्म का नाम डालिए, प्राइवेट लिमिटेड है उसका नाम डालिए। सो आप सिंपली नाम चेंज कीजिए और मस्ट ग्रैब डॉट इन से जितनी पॉलिसीज है वो आप उठा सकते हो और पेस्ट कर देना। ये सारी पॉलिसीज आ रही है ना। ये हो गया क्रिएट फ्रॉम टेम्पलेट टर्म्स, हमारी पॉलिसी तैयार। शिपिंग पॉलिसी हमें बनानी होती है, उसका टेम्पलेट नहीं होता है। वन सेकेंड मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ।
ठीक है, मैं नाम चेंज कर देता हूँ मस्ट ग्रैब से Manan store, store we aim to provide. ठीक है, यहाँ पे मैं ईमेल आईडी चेंज कर दूंगा, hello at the rate Manan store. ये आपको भी करना है अगर आप कॉपी करोगे मेरे स्टोर से। अब कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन अगेन आप मेरे पेज पे जाइए, इस टाइप से कर लीजिए। ट्रेड नेम जैसे मैंने आर एम इंटरप्राइज डाल रखा है, मेरी प्रोप्राइटरशिप फर्म थी। अब मैं मान लो कि मेरी कोई फर्म नहीं है, मैं बिना जीएसटी कर रहा हूँ। अब बिना जीएसटी के भी 40 लाख की टर्नओवर कर सकते हो ईयरली। उसके बाद आपको जीएसटी नंबर चाहिए होता है, तो जीएसटी कोई रिक्वायरमेंट नहीं है स्टार्टिंग में। अब फॉर एग्जाम्पल मेरे पास नहीं है जीएसटी, तो मैंने अपना नाम डाल दिया ट्रेड नेम, ईमेल आईडी वही जैसे मैंने आपको बताया, मनन स्टोर, एड्रेस जो भी आप डाल सकते हो, यहाँ पे हमने एड्रेस डाल रखा है, यहाँ फोन नंबर हमने डाल रखा है, सेव। सो ये हमारी पॉलिसीज रेडी हो गई। ऐसे आपको भी अपनी पॉलिसीज रेडी करके रख लेनी है। आगे बढ़ते हैं। सो यहाँ पे हमारी पॉलिसीज रेडी है। अब हम पेमेंट गेटवे इंटीग्रेट करते हैं। सो पेमेंट गेटवे गाइस, अभी हमारी बात भी हो रही थी, आप बिना जीएसटी नंबर के ले सकते हो। मैंने पता करा बिना जीएसटी नंबर के आपको पेमेंट गेटवे मिल जाता है। लेकिन अगेन आपको मैं कहूंगा स्टार्टिंग में आपको झंझट में पड़ने की जरूरत नहीं है पेमेंट गेटवे की। लेकिन 99.9% आपको पेमेंट जो आने वाली है ऑनलाइन जो इंडिया में, वो सारी कैश ऑन डिलीवरी होने वाली है। लेकिन अगर आपको जब भी नहीं कि मुझे पेमेंट गेटवे ऐड करना है, तो आप सिंपली आप यहाँ पे चूज प्रोवाइडर, अब यहाँ पे रेजर पे हमने सेलेक्ट कर लिया, रेजर पे, ओके इंस्टॉल। अभी रेजर पे डायरेक्ट एक आ जाएगा, ये एक दूसरा तरीका है, ठीक है, दो तरीके हैं वैसे, एक ये तरीका भी है। अब यहाँ पे ये सिंपल वाला है तो यही रखते हैं। अब ये वाला यहाँ पे आप ये पूछ रहे हैं कि I am existing user या फिर भाई मैं न्यू रेजर पे के लिए हूँ। सो अगर आपका अकाउंट नहीं है रेजर पे तो I am new to Razorpay कर दीजिए। अब मेरा अकाउंट है तो I am an existing Razorpay user, ठीक है। सो मैंने इस पे क्लिक कर दिया। अब मुझे बस अपना अकाउंट डालना है यहाँ पे, वो मेरा रेजर पे कनेक्ट हो जाएगा। मैं एक सेकंड से हटा देता हूँ अपना, आपको ऐड करके दिखा देता हूँ, ठीक है। अच्छा, इसमें मेरे लॉगिन नहीं है रेजर पे, ओके कोई प्रॉब्लम नहीं है। सो गाइज अभी इस वाली में मेरा रेजर पे लॉगिन नहीं है। आपको सिंपली जैसे मैंने प्रोसेस बताया, अगर आप न्यू हो तो आप पूरा साइन अप कर लीजिए, ठीक है। अगर एग्जिस्टिंग यूजर हो तो आप सिंपली अपनी जो भी ईमेल आईडी है और जो भी अपनी पासवर्ड है वो आप डालिए और आपको दिखा देगा जो पेमेंट गेटवे अवेलेबल है, एक्टिवेट कर लीजिए। बस आपको एक्टिवेट का बटन दबाना है स्टेप के बाद और आपका रेजर पे इंस्टॉल हो जाएगा। एंड यहाँ पे जैसे कि पेमेंट्स पे आ जाते हैं हम, आपका पेमेंट्स के ऊपर ना रेजर पे दिखाएगा। मैं अभी एक सेकंड, मैंने स्क्रीन शेयरिंग ऑन नहीं करी है। सो आपके पास रेजर पे दिखाएगा। मैं अपना दूसरा स्टोर ओपन कर लेता हूँ ताकि आपको क्लियरिटी आ जाए। तो स्टोर यहाँ पे हम इसे बंद करते हैं। मैं आपको दूसरा स्टोर दिखाता हूँ अपना जिसपे पहले से इंस्टॉल्ड है। सो गाइस जैसा आप देख सकते हो ये हमारा एक स्टोर है जिसमें रेजर पे पहले से इंस्टॉल्ड है। जैसा आप देखोगे ना पेपाल के नीचे रेजर पे आ गया। ये आपको कुछ इसे छेड़ने की जरूरत नहीं है, इसे ऐसे ही रहने दो कि इंडिया में पेपाल नहीं चलता है। सो रेजर पे यहाँ पे आपका ऐसे एक्टिवेट दिखाएगा, ठीक है। जैसे ही मैंने आपको बताया था, जैसे ही आप अपना या एग्जिस्टिंग यूजर होगे तो अपना आईडी पासवर्ड डालोगे या फिर अगर आप साइन अप कर लोगे तो उसके बाद आपको ऐसा डैशबोर्ड पे लेके जाएगा जहाँ पे आपको सब एक्टिवेट दिखाएँगे, कुछ एक्टिवेट ना हो तो एक्टिवेट कर लेना। सब एक्टिवेट होने के बाद वन सेकंड, यहाँ पे आप देखो अभी डीएक्टिवेट आ रहा है ना, आपके पास एक्टिवेट का ऑप्शन आएगा और आप यहाँ पे सिंपली आपको एक्टिवेट पे क्लिक कर देना है, आपका payment gateway installed. So simple है, रेजर पे इंस्टॉल यानी कोई भी पेमेंट गेटवे लाइक अपने ऐड करना स्टोर पे, रेजर पे सबसे बेस्ट है। इसके बाद और भी पेमेंट गेटवेज हैं, इंस्टामोजो हो गया, फोन पे हो गया, ठीक है, कैश फ्री हो गया, एंड बहुत सारे पेमेंट गेटवेज हैं, लिस्ट लाइक बताते जाऊँगा मैं। सबसे बेस्ट लेकिन रेजर पे ही है। सो आप देख लीजिए आपको कौन सा यूज करना है। सो यहाँ तक गाइस सब क्लियर है। एयरटेल मनी कोई पेमेंट गेटवे नहीं है, पेमेंट गेटवे अलग चीज होती है। फोन पे का पेमेंट गेटवे आप वो यूज कर सकते हो, अभी सबको मिल रहा है तो कोई चार्जेस भी नहीं है उसके दो तीन महीने तक। तो सर एक ही रेजर पे अकाउंट अलग अलग डोमेन पे चलेगा? हाँ बिल्कुल, आपका एक रेजर पे अकाउंट अलग अलग डोमेन पे चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। बस आपको क्या होगा, एपीआई के लिए आपको अपनी वेबसाइट ऐड करनी होगी। मान लो कि अभी आप मैं एक वेबसाइट से चला रहा हूँ तो मैंने ऐड कर दी रेजर पे में, फिर मैं दूसरी ऐड कर सकता हूँ। और आप वो मत ऐड करो, जैसे मैं ऐड अभी मैं अगर मस्ट ग्रैब चल रहा है ये तो मैंने ऐड नहीं करी है, सो छोड़ दीजिए उसको, कॉम्प्लिकेटेड हो गया अगेन। तो आप भूल जाइए, सिंपली आपको एक्टिवेट करना है रेजर पे, आपका डन है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आपको कभी कभार एक दो रेजर पे की तरफ से मेल आ सकती है कि आपका ये डोमेन पे रेजर पे एक्टिवेट नहीं है, तो आपकी पेमेंट फेल हो गई। तो एक दो फेल हो रही है, कोई दिक्कत नहीं, ज्यादा फेल होने लग जाए तो आप जब रेजर पे में वेबसाइट पे जाओगे तो अपनी वेबसाइट का डोमेन ऐड कर लो, लेकिन वो आपकी वेबसाइट वेरीफाई करेंगे पूरी, वो देखेंगे कि जो भी पॉलिसी है सारी करेक्ट है नहीं है। इसलिए मैं बोल रहा हूँ पॉलिसीज मेरी वेबसाइट से कॉपी कर लेना, करेक्ट पॉलिसीज है सारी, कोई आपको दिक्कत नहीं होगी, आपका रेजर पे वाले भी एक्टिवेट कर देंगे। इंस्टामोजो पे कर सकते हो आप बिल्कुल। आपकी वेबसाइट कहाँ से ले, must grab dot in, must grab dot in मैंने आपको वेबसाइट की जो डोमेन भेज दिया है। ओके, मस्ट ग्रैब डॉट इन पे जाइए, पॉलिसीज आप कॉपी कर सकते हो। रेजर पे दो बार रिजेक्ट आ, रेजर पे दो बार, मैं वही कह रहा हूँ, रेजर पे रिजेक्ट भी होगा, तो इसलिए मैं कह रहा हूँ स्टार्टिंग में आपको 99% वैसे ही कैश ऑन डिलीवरी आने वाली है, 0.1% आएँगी रेजर पे से। क्यों आप इतनी टेंशन में जाओगे कि पूरा सेटअप कराओ ये सब, है ना। तो स्टार्टिंग में कीजिए, थोड़ा बहुत पैसा कमा लीजिए, उसके बाद हाँ आप रेजर पे पे जाना। स्टार्टिंग में कोई वो आपको जरूरत नहीं है। मेरे पास था रेजर पे अकाउंट, हम कर रहे हैं इतने टाइम से, सो मैंने ऐड कर लिया। रेजर पे चार्जेबल, हाँ रेजर पे आपका जो भी ट्रांजेक्शन होगा ना, खुद उसकी फीस लेता है, सो चार्जेबल है। कोई भी पेमेंट गेटवे आपको फ्री में नहीं मिलेगा। फोन पे मिल रहा है तीन महीने के लिए, आपको कोई चार्ज नहीं है फोन पे पेमेंट गेटवे को। अभी नया है मार्केट में तो इसलिए फ्री में मिल रहा है। ओके, सो आगे बढ़ते हैं, स्क्रीन शेयर कर रहा हूं मैं। सो आगे बढ़ते हैं, हमने पेमेंट गेटवे इंटीग्रेट कर लिया है। अब पेजेस की बात कर लेते हैं, पेजेस प्रेफरेंस एंड नेविगेशंस की। सो सेटिंग्स में आने के बाद आपको सबसे जो मेन ऑप्शंस है वो है आपको आ जाना है अपने ऑनलाइन स्टोर पे और आपको यहाँ नीचे प्रेफरेंस में आ जाना है। ओके, ये सारी बेसिक सेटअप्स हैं आपको करके रखने हैं। एक सेकंड, मैंने मस्ट ग्रैब वाला ओपन कर लिया ये, तो मैं वो वाला ओपन कर लेता हूँ। ऑनलाइन स्टोर प्रेफरेंस में आ गए हम। ओके, यहाँ पे आप सिंपली, अब ये क्या चीज है प्रेफरेंस में आगे सबसे पहले इसकी बात कर लेते हैं। ये एसईओ के काम आएगा। अब मान लो मैं अगर सर्च करूं must grab dot in, must grab खाली मैं सर्च कर रहा हूं। अब यहाँ पे आप देखोगे मेरी वेबसाइट का नाम आ रहा है फर्स्ट नंबर पे, एंड यहाँ पे पूरा उसका टाइटल आ रहा है। कई लोग जैसे जैसे आप काम करने लग जाओगे, लोग आपके स्टोर को जानने लग जाएंगे, तो सर्च करेंगे गूगल पे जाके, ना। अब आपको चाहिए ना अच्छा लगे आपका स्टोर, सो ऐसे आपको सबसे पहले अपने स्टोर का नाम सेलेक्ट करो यहाँ पे। वन सेकेंड, वन सेकेंड, यहाँ पे आ गए। सो यहाँ पे अपने स्टोर का नाम हमने डाल दिया मनन स्टोर।
एंड आप जेनरिक स्टोर ओपन करोगे ज्यादातर सारे लोग, सो आप सिंपली यही कॉपी कर सकते हो। यहाँ पे ये हर किसी के लिए वैलिड है, है ना। Catch the latest trends and unique finds at must grab. अब यहाँ पे मैं मनन स्टोर कर दूंगा, Manan store dot in, discover curated collection of must have products from tech gadgets to fashion accessories. बस यहाँ पे हमने डन कर दिया और कोई ऑप्शन है नहीं है, ठीक है। यहाँ पे ये पिक्सल पहले यहाँ से ऐड होता था, अब लेकिन एक ऐप से हो जाता है, सो उसके बारे में आगे बात करेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे गाइस आपको जो मैं पासवर्ड प्रोटेक्टेड बता रहा था ना, आपका स्टोर पासवर्ड प्रोटेक्टेड होगा, सो आपको यहाँ से अनटिक कर लेना है। मुझे प्लान सेलेक्ट करने को कह रहा है, अभी मैं करूंगा, अगर जरूरी लगा तो मेरे को, अगर कोई दिक्कत आई तो मैं सेलेक्ट कर लूंगा। अभी आपको सिंपली यहाँ से अनटिक कर लेना है, ओके, एंड आपको सेव कर लेना है, आपका पासवर्ड हट जाएगा स्टोर से, ओके। ये करना बहुत जरूरी है। सो आपका यहाँ पे प्रेफरेंस डन हो गया हमारा। अब हम आ जाते हैं, वन सेकेंड, अब हम आ जाते हैं नेवी पेजेस पे, पेजेस की बात करते हैं अब। सो पेजेस पे आ गए हम यहाँ पे। अब गाइस एक कॉन्टैक्ट का पेज है, ओपनिंग सून अगेन कर लेता हूं मैं क्योंकि दिक्कत आ रही है। मैं जल्दी से प्लान सेलेक्ट कर लेता हूँ ना, तो आप और क्लियर से समझ पाओगे। सो गाइज यहाँ पे हमारा प्लान सक्सेसफुली सेलेक्ट कर दिया है मैंने, और मैंने कार्ड से करा है ताकि सब लोगों को कार्ड का भी क्लियर हो जाए। सो आप ये देखिए एक रुपया कटा है मेरा, ठीक है, कार्ड से, इस जैसा आप देख सकते हो, ओके। एंड यहाँ पे मैं स्क्रीन शेयर ऑन करता हूँ। आप देखिए 16 जून तक के लिए अब ये मेरा प्लान है एक्टिवेट, उसके बाद मेरे 1500 रुपए कटेंगे। अब मैं जो यूपीआई मैंडेट हो गया हमारा मेरा एक्टिवेट, अब मैं यूपीआई मैंडेट भी डीएक्टिवेट कर सकता हूँ। आप सिंपली गूगल पे लिखिए H D F C UPI mandate ऐसे कुछ करके डालिए आप, और वहां पे आपको अपनी कार्ड की इन्फॉर्मेशन डालनी होगी, एच डी एफ सी की नेट बैंकिंग कुछ होती है, सो वहां से अपना यूपीआई मैंडेट्स आ जाएंगे आपके सारे, कैंसिल कर लीजिए, ओके। सो ये आपका क्लियर हो गया। और या फिर आप सिंपली प्लान कैंसिल कर सकते हो ना, डीएक्टिवेट स्टोर आ गया, आप सिंपली प्लान पे आ जाना है और आप डीएक्टिवेट स्टोर पे क्लिक कीजिए, आपको कोई पैसे नहीं कटेंगे, आपका स्टोर जब के जब बंद हो जाएगा। सो आई होप यहाँ तक क्लियर हो गया सबका। कार्ड से भी दिखा दिया मैंने, अब यूपीआई से भी दिखा दिया। अब हम प्रेफरेंस में आ जाते हैं दोबारा, एंड प्रेफरेंस में आके अब आप देखिए, अब मेरे पास ऑप्शन आ गया पासवर्ड हटाने का, मैंने हटा दिया पासवर्ड, ओके डन। अब यहाँ पे हम आ जाते हैं पेजेस पे, व्यू पेज कर लेते हैं एक बार, ठीक है। यहाँ पे वन सेकेंड, तो आप देखोगे यहाँ पे ऐसा कॉन्टैक्ट फॉर्म ओपन हो रहा है, तो ये हमारा सही है। अब यहाँ पे हमें एक और पेज ऐड करना है जो होगा हमारा अबाउट अस का पेज, ठीक है, क्योंकि अगर आप पेमेंट गेटवे के लिए जाओगे तो अबाउट अस का पेज भी मांगते हैं और होना अच्छा है अबाउट अस का पेज, है ना। अब आप देखोगे मस्ट ग्रैब अगर मैं ओपन करूँ तो यहाँ पे मैंने भी अबाउट अस का पेज डाल रखा है। सिंपली आप यही कॉपी कर सकते हो और अपना एडजस्टमेंट कर सकते हो इसमें, ठीक है। वेलकम टू जो भी मैंने मनन स्टोर कर दिया, Manan store dot in, your unlimited destination for discovering unique and trending products at Manan store. यहाँ भी मैं मनन स्टोर कर दूंगा। वी आर पैशनेबल एंड ठीक है, सब कुछ ठीक है, हैप्पी शॉपिंग। सो सिंपल है, जेनरिक है। अगर आप सब कुछ देखते हो अपने स्टोर पे जो आप करोगे तो आप सिंपली ये कर, ये अबाउट अस कॉपी कर लीजिए। और यहाँ पे एआई का फीचर भी है, आप यहाँ पे सिंप्लीफाई कर सकते हो, एक्सटेंड कर सकते हो। अगर मैं इसको एक्सटेंड करना चाहूँ, जनरेट अगेन, ये लोड हो रहा है आई थिंक, क्या कर रहा है, ठीक है।
तो हम सेव कर लेते हैं। मतलब ये एआई का फीचर है, इन्होंने वही चैट जीपीटी से इंटीग्रेट करके करा है, आप इसे एक्सप्लोर कर सकते हो। सो यहाँ पे हमारा डन हो चुका है अबाउट अस का पेज। आप देखिए कॉन्टैक्ट अस हमारा रेडी है। अबाउट अस पेज मैं आपको ओपन करके दिखाता हूँ, अबाउट अस ये आ रहा। ओके, अब इसके बाद हम आ जाते हैं नेविगेशन पे। अब नेविगेशन क्या होता है, जैसा आप देखोगे अगर हम मस्ट ग्रैब पे आ जाएं तो ये ऊपर आपको तीन आपको कॉलम दिख रहे हैं कि होम, बेस्ट सेलर, कॉन्टैक्ट, ठीक है। फिर आप नीचे देखोगे क्विक लिंक्स दिख रही है, लेट्स टॉक दिख रहा है। ये ये फुटर का पार्ट होता है, नीचे का ऊपर वाला हेडर का पार्ट होता है। और ये आपको अपने स्टोर पे चाहिए ना, ताकि जो यूजर है वो इजीली नेविगेट कर पाए आपके स्टोर पर। अच्छा कि मुझे बेस्ट सेलर देखना है, मुझे कॉन्टैक्ट करना है, मुझे पॉलिसीज देखनी है, सो इजीली नेविगेट कर पाए। सो आपको ये नेविगेशंस बनाना बहुत जरूरी है। सो हम सिंपली क्या करेंगे, सबसे पहले मेन मेन्यू पे आ जाते हैं एंड होम हम इसको ऐसे ही रहने देंगे ताकि कोई भी होम पे क्लिक करे और होम पेज पे आ जाए। तो सेकंड हम बेस्ट सेलर पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। कैटलॉग नहीं, हम यहाँ पे बेस्ट सेलर डालेंगे, बेस्ट बेस्ट सेलर, इससे कि हमारे सारे प्रोडक्ट ओपन हो जाएंगे। कॉन्टैक्ट हम इसे ऐसे ही रहने देंगे। ओके, सेव कर लिया हमने, हम बैक करा हमने। अब हम जो फुटर मेन्यू है इसको एडिट करेंगे। अब यहाँ पे हमें इसे डिलीट कर लेना है, कोई काम नहीं है इसका। ऐड मेन्यू, ओके, नेम हम दे देते हैं इसको क्विक लिंक्स, और सेकंड क्विक लिंक्स कर रखा है ना। ये सबसे ज्यादा हम इसी फॉर्मेट को यूज करते हैं और यही मैं आपको भी रिकमेंड करूंगा। Footer menu, one second, quick title, footer menu, add menu, example हमारा about us, page, pages, about us, okay, add. इसके बाद हम contact, contact us, okay, and यहाँ पे पेजेस, कॉन्टैक्ट, ये वाला कॉन्टैक्ट नहीं डालते हम, अपना पॉलिसीज वाला कॉन्टैक्ट डालते हैं नीचे, ताकि जो भी यूजर है वो इजीली हमारी कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन जो भी हमने डाली थी वो ओपन कर पाए। सो हमने इसे ऐड कर दिया। ओके, यहाँ पे हम पॉलिसीज पे आ जाते हैं, प्राइवेसी पॉलिसी ऐड, यहाँ पे हम पॉलिसीज पे आ जाते हैं। सारी पॉलिसीज हमें नीचे देनी होंगी। Okay, privacy policy, refund policy, add menu, policy, terms of service, add policies, privacy policy, refund पर शिपिंग पॉलिसी अभी हमने नहीं करी है, शिपिंग पॉलिसी, ये सारी पॉलिसीज मेन होती है। पांच ये चीजें सबसे मेन है, छह चीजें about us, contact us. Okay, यहाँ पे आप इन्हें ड्रैग एंड ड्रॉप भी कर सकते हो। हमने टर्म्स ऑफ सर्विस ऊपर कर दिया, प्राइवेसी पॉलिसी, फिर रिफंड पॉलिसी, रिफंड पॉलिसी सबसे नीचे रखते हैं, और शिपिंग पॉलिसी। ओके, ये हमने सेव कर ली। अगर हमारा स्टोर ओपन करेंगे तो आप देखोगे ऊपर हम home, best seller, contact. Okay, contact पे क्लिक करते हैं, फॉर्म खुल जाएगा। और नीचे वाले, अच्छा नीचे अभी, अच्छा इसमें थीम में अभी हमने ऐड नहीं करा है, अभी हम आगे करेंगे। आप नीचे क्लिक करोगे तो वही जो आपने फुटर पे बनाई है चीजें वो सब ओपन हो जाएंगे। ओके, यहाँ पे हमने क्विक लिंक्स ऐड कर दिए हैं फुटर में।
ओके डन डन, इसे ऐसे ही रहने देते हैं, सब सेलेक्टेड है। अब आगे बढ़ते हैं, हमने नेविगेशन क्लियर कर लिया है। स्टोर फाउंडेशन, हम फाउंडेशन की बात करेंगे आगे। अब यहाँ तक देखते हैं सब क्लियर है या नहीं है, किसी को कोई डाउट है। How to integrate with chat GPT, chat GPT के साथ क्यों इंटीग्रेट करना है? डोमेन नेम फ्री मिलेगा और should I pay the amount? Domain name free नहीं है, मैंने आपको स्टार्टिंग से बता रहा हूँ। डॉट इन आपको कुछ छह सौ रुपए का पड़ेगा ना, सात सौ का बताया था, सात सौ का बताया था। और डॉट कॉम आपको आठ सौ कुछ का पड़ेगा, आठ सौ नौ सौ। कार्ड में पेमेंट करने से कितने पैसे, एक रुपया कटा, मैंने आपको दिखाया तो एक रुपया कटा है। और अब मैं क्या करूंगा, या तो मैं अपना यूपीआई मैंडेट हटा दूंगा या फिर मैं अपना स्टोर डीएक्टिवेट कर दूंगा। अब मुझे सोलह तारीख तक का स्टोर चला सकता हूं अपना। कितने दिन के लिए होल्ड होगा यूपीआई में? आप, मैं बोल रहा हूँ हाथ के हाथ रिवोक कर लो, मान लो पांच मिनट के लिए टाइम लगेगा आपको, एक्टिवेट करो जैसे मैंने करा था, मैंने रिवोक जल्दी कर दिया आपको दिखाने के चक्कर में। फोन पे पेमेंट गेटवे अच्छा है भी नया है तो थोड़े से बग्स हैं फोन पे में, काफी पेमेंट्स डिक्लाइन हो जाती हैं, बाकी आप यूज कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। बाकी सबसे बेस्ट रेजर पे है। Okay, creating your store foundation. तो सबसे पहले आपको Shopify store के बारे में जो भी उनका डैशबोर्ड है, बटन्स, ऑप्शन, ये सब पता होने चाहिए ना। सबसे पहले उसके बारे में बात कर लेते हैं। ये मैं आपको मस्ट ग्रैब से समझाता हूँ। सबसे पहले गाइज आ जाता है होम। अब होम पे आप देखोगे यहाँ पे आपके स्टोर पे कोई सेल नहीं दिखाई देगी आपको। टुडे होगा, सो टुडे जैसे कि आप देखोगे ये हमारी दो सेल है, आई डोंट थिंक सो ये आप में से किसी ने करी होगी। मस्ट ग्रैब डॉट इन पे टेस्ट पेमेंट्स कर रहे हैं लोग, पांच भी आप ही लोग हो। सो आप ये देखो यहाँ पे आपको जो भी आपकी सेल्स है, ये यस्टरडे मान लो सेल नहीं थी, ठीक है, लास्ट थर्टी डेज में करूं तो लास्ट थर्टी डेज में हमारी कुछ सत्तानवे लाख की सेल थी स्टोर पे, ठीक है। अगर मैं लास्ट ट्वेल्व मंथ करूं सो एक करोड़ सात लाख। सो ऐसे ही आपको सारे स्टैट्स आपके स्टोर के आपको पता चलेंगे होम पे, ठीक है। नीचे जो चीजें आ रही हैं आपके किसी काम के लिए, छोड़िए इनको। एंड अब चलते हैं ऑर्डर पे। ऑर्डर पे जो भी आपके ऑर्डर्स होंगे वो आपको दिखाई देंगे। अब जैसा आप देख सकते हो ये ऑर्डर्स हैं हमारे। अब ये पेड ऑर्डर्स आए हैं हमको दो, इस शनिवार को हमें दो ऑर्डर्स आए थे, आई थिंक दो आइटम ऑर्डर करी है। कौन सी आइटम है, ठीक है, मैजिकल फ्लाइंग स्पिनर ऑर्डर करे हैं दो, तो ये पेड है, ये मैजिकल फ्लाइंग स्पिनर करा है एक। तो असल में वैसे छह सत्तानवे का है, लेकिन पेड पे सौ रुपए ऑफ है, सो इसलिए ये है। जैसा आप देख सकते हो, मैं आपको बता रहा था ना, सारी जो पेमेंट्स है आपको वो ऐसी दिखेंगी। ओके, कैश ऑन डिलीवरी वाली, पेड प्रीपेड वाले बहुत कम होंगे। सो हम आगे बढ़ते हैं। प्रोडक्ट्स, यहाँ पे प्रोडक्ट्स पे आप आओगे तो प्रोडक्ट्स आपको दिखाएगा। आप कलेक्शन पे आ जाओ तो यहाँ पे आप कलेक्शंस बना पाओगे। सो अब मान लो कि भाई मुझे जो मेरे प्रोडक्ट्स हैं ये, मुझे ये दो प्रोडक्ट्स कार वाली कैटेगरी में चाहिए ना। कई बार अपने अमेज़न पे हम चलते हैं, आप देखोगे तो कैटेगरीज होती हैं, ताकि आप अच्छे समझ पाए। आप देखो ये सारी कैटेगरीज हैं। अब शॉपिफाई में हम इनको कलेक्शन बोलते हैं। तो आपको कलेक्शन, मुझे कार का कलेक्शन बनाना है तो मैं क्या करूंगा, कलेक्शन पे आऊंगा, क्रिएट कलेक्शन, ठीक है, कार्स लिख दूंगा, कार एसेसरी भी लिख सकता हूं, मैं आपको दिखाने के लिए कार्स लिख रहा हूं। अब यहाँ पे मैं ऑटोमेटिकली, हमें चाहिए कि ऑटोमेटिकली ऐड हो जाए प्रोडक्ट, हम यहाँ पे टैग के थ्रू ऐड करने वाले हैं। मैं कार टैग ऐड कर दूंगा कि भाई जिस भी प्रोडक्ट पे मैंने टैग ऐड कर रखा हो कार, सो इस वाले कलेक्शन में आ जाए ऑटोमेटिकली। हमने सेव पे क्लिक कर दिया।
अब आप देखोगे अभी कोई प्रोडक्ट नहीं है ना। अब मैं यहाँ पे आ जाता हूँ अपने प्रोडक्ट्स पे। अब मैं इन दोनों प्रोडक्ट को सेलेक्ट करता हूँ। ओके एड टैग, ओके यहाँ पे एड टैग आ गया। अब यहाँ पे मैं कार, सिंपली मैंने कार ऐड कर दिया है टैग, सेव। सो ये दोनों जो प्रोडक्ट है मेरे कार टैग में ऐड हो गए। मैं जाऊँगा इस प्रोडक्ट पे, सो मुझे टैग्स दिख जाएँगे। आप देखोगे टैग, अगर मैं देखोगे यहाँ पे कार टैग ऐड है इस प्रोडक्ट पे ना। मैं कलेक्शन में चलता हूँ, कलेक्शन में कार्स यहाँ पे दिख रहा है। आई थिंक मैंने कार्स करा था क्या? हाँ कार करा था। तो सही हमने टैग डाले अपने प्रोडक्ट्स पे। अब मैं इसे रिफ्रेश करता हूँ एक बार, अभी ऐड नहीं हुए हैं। ओके वन सेकेंड, अभी ऐड नहीं है, थोड़ा टाइम लेता है अपडेट होने में, कोई प्रॉब्लम नहीं है। एक बार और रिफ्रेश कर लेते हैं, तो क्यों नहीं हो रही है? ठीक है, अब जैसा आपने देखा शो हो गए हमारे दोनों प्रोडक्ट कार वाले। ऐसे ही आप अलग-अलग जो भी आपके प्रोडक्ट्स हैं उनके अलग-अलग कलेक्शंस बना सकते हो। जैसे फॉर एग्जांपल हमारा कूलर है, उसके लिए मैं होम अप्लायंस की कैटेगरी बना सकता हूँ, है ना। कलेक्शन बोलो या कैटेगरी बोलो, दोनों सेम है। अब जैसे हमारा एक प्रोडक्ट है फ्लाइंग स्पिनर, उसके लिए मैं टॉयज की कैटेगरी बना सकता हूँ। सो आपको ऐसे अलग-अलग कैटेगरीज बना लेनी है अगर आपके स्टोर पे बहुत ज्यादा प्रोडक्ट्स हो जाएं। अभी हमारे स्टोर पे ज्यादा प्रोडक्ट्स नहीं थे, चार ही प्रोडक्ट्स हैं, सो हमने कैटेगरी नहीं बना रखी है इतनी सारी। सो आगे बढ़ते हैं। इन्वेंट्री, इन्वेंट्री का हमें कोई काम नहीं है इन सब चीजों का। कस्टमर्स, यहाँ पे आपके सारे कस्टमर्स आएंगे। अब जो मैं आपको बता रहा था ना कि जैसे कि टिक करते हैं लोग, वो रिलीज इट का सीओडी फॉर्म यूज कर रहे हैं, तो वहां पे अब ये अनटिक हो रखे होंगे, सो इसलिए यहाँ पे कुछ सब्सक्राइब दिखा रहा है। कंटेंट का हमें कोई काम नहीं है। एनालिटिक्स, ये इसका हमें काम है। सो यहाँ पे आपको एनालिटिक्स में बहुत सारी चीजें पता चलेंगी अपने स्टोर की। सो टोटल सेल्स आज की कितनी, अगेन वही सारी चीजें मैं लास्ट थर्टी डेज मैंने करा, तो टोटल सेल्स आप देख सकते हो सत्तानवे लाख है। सेल्स बाय चैनल, आप देखोगे रिलीज इट का सीओडी फॉर्म है, उससे सबसे ज्यादा हमें सेल्स आई है, दोनों रिलीज इट, रिलीज इट है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे ऑनलाइन स्टोर से दिखा रहा है ये, अब ऑनलाइन सेशंस दिखा रहा है कि हमारे स्टोर पे लास्ट थर्टी डेज में करीब दो लाख चौवन हजार विजिटर्स आए हैं। आप यहाँ पे आप देखिए टोटल ऑर्डर्स हमें नौ हजार दो सौ तिरसठ आए हैं, जैसा आप देख सकते हो। एवरेज ऑर्डर वैल्यू, अब ये एवरेज ऑर्डर वैल्यू क्या होती है, अब मान लो हमें नौ हजार दो सौ तिरसठ ऑर्डर ऐसा आए हैं, ठीक है, तो इनमें एवरेज की जो एवरेज रहा है हर कस्टमर का, उसने कितना पे करा है, सो एवरेज ऑर्डर वैल्यू निकल के आता है। सो इसे हम डिवाइड कर लेते हैं, एक फॉर्मूला होता है उससे एवरेज ऑर्डर वैल्यू निकल के आ जाता है। सो आपको सारा ये चीजें शॉपिफाई खुद ही बता देता है। तो यहाँ पे आप देखोगे टॉप सेलिंग प्रोडक्ट्स हमें दिखा रहा है। So portable air conditioners, magical flying spinner, conditioners कह रहा हूं मैं, फ्लाइंग स्पिनर, कस्टमर एनालिटिक्स यहाँ पे दिखा रहा है, अब रिटर्निंग कस्टमर दिखा रहा है, ये काफी एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है। अब आप देखोगे दो पॉइंट दो परसेंट लोग रिटर्न आ रहे हैं हमारे स्टोर पे दोबारा ऑर्डर करने। अब जो अमेज़न जैसी बड़ी कंपनीज है ना, वो क्या करती है, वो छह छह हजार रुपए तो कस्टमर एक्वायर करने में खर्च करती है, क्योंकि उन्हें पता है कि कस्टमर एक बार आएगा वो हमेशा खरीदता रहेगा, है ना। सो भले ही वो एक साल में profitable ही ना आए उस कस्टमर से, वो सोचते हैं अगले दस साल की। जब ये बड़ी बड़ी कंपनीज लॉस में, क्योंकि ये लॉन्ग टर्म गेम खेल रही है। सो अब यहाँ पे आप देखोगे मेरा दो परसेंट का ही कस्टमर रिटर्न रेट है, अमेज़न का नाइनटी नाइनटी परसेंट होगा कि नब्बे परसेंट लोग रिटर्न आ रहे हैं। सो आपका गोल होना चाहिए, अगर आप ब्रांड बनाना चाहते हो तो कस्टमर रिटर्न रेट बहुत ज्यादा हो, जितना ज्यादा उतना अच्छा। इसके लिए आप मार्केटिंग कर सकते हो, ऑफर्स निकाल सकते हो। सो काफी सारी चीजें होती हैं जो आपको करनी होंगी, और ये ज्यादातर जो नीश स्टोर होगा उसमें ही हो पाएगा, है ना, क्योंकि जेनरिक स्टोर में अगर किसी को खरीदना है कुछ तो फिर तो वो अमेज़न पे जाएगा, जो जेनरिक स्टोर है सबसे बड़ा।
सो ये अब यहाँ पे सेशन बाय डिवाइस आ रहा है, जैसा मैंने आपको, अभी हमारी बात नहीं है मोबाइल की। सो आप देखोगे कि 99% से भी ज्यादा आप देखिए पीसी से कितना है, डेस्कटॉप से बहुत कम। कितने लोग आए, वन सेकंड, करीब डेढ़ हजार विजिटर्स हमें पीसी से आए हैं और आप देखिए दो लाख तिरपन हजार मोबाइल से आए हैं। सो मैं पीसी का तो छोड़ ही देना कि पीसी पे हमारा स्टोर कैसा दिख रहा है, सबसे जरूरी फोन है, फोन पे सबसे अच्छा दिखना चाहिए। अब टॉप रेफरल्स बाय सेशंस, ये कुछ सेशंस से पॉकेट से, फोर प्ले से, sales by social sources, Facebook से हमें काफी सेल आई, Instagram से आई है। अब काफी लोग सोचते हैं Instagram से ज्यादा ऑर्डर्स आते हैं, आप देख सकते हैं फेसबुक से भी आते हैं। सो एनालिटिक्स के लिए इतना काफी है। अब लाइव व्यू, अब एक एक्टिविटी करते हैं। ओके, अभी आप देखोगे हमारे स्टोर पे तीन विजिटर्स हैं। अभी जल्दी से सब मस्ट ग्रैब डॉट इन पे जाओ, आप देखोगे हमें लाइव डाटा दिखाएगा। मस्ट ग्रैब डॉट इन पे विजिटर्स बढ़ जाएंगे हमारे, और यहाँ पे हमें लाइव विजिटर्स दिखाता है ये कितने लोग अभी हमारे स्टोर पे हैं, टोटल सेशंस दिखा रहा है आज कितने हुए हैं, कहाँ से हैं, लोकेशन जयपुर, दिल्ली, लखनऊ से, कौन सा प्रोडक्ट आज का टॉप रहा है। सो आप देखोगे फ्लाइंग स्पिनर, एक ने अभी एड टू कार्ट कर रखा है, नीचे ले चलता हूँ, एक ने भी आप देखोगे एड टू कार्ट कर रखा है। अब आप देखोगे सात विजिटर्स हो गए है ना, जैसे मैंने आपको बताया था हम ऐड चला नहीं रहे स्टोर की। अब देखो 29 विजिटर्स हो गए। यहाँ पे भी ये सारे दिखाता भी कहाँ कहाँ से हैं। अब आप देखो दिल्ली से बाईस सेशन, ये देखिए सारे लाइव दिखाता है, सब लाइव चल रहा है अपने स्टोर का। सोचिए कितनी सही चीज है कि ये सारी चीजें शॉपिफाई दे रहा है आपको, और कोई प्लेटफॉर्म नहीं देगा इतनी सारे चीजें कि आप ये सारा डाटा भी देख सकते हो। अब आप देखिए सारा डाटा हमारे पास आ गया है। देखिए पूरे इंडिया से लोग अभी स्टोर पे हैं हमारे, ये देखिए कोने कोने से। अब ये मार्केटिंग का इसका हमें कोई काम नहीं है। डिस्काउंट्स, डिस्काउंट्स का आई थिंक हमने एक अलग सेक्शन बना रखा है, creating first product. Okay, discount मैं अभी आपको समझा देता हूँ, डिस्काउंट में कुछ ज्यादा नहीं है। अब जैसे कि सबसे पहले आप क्रिएट डिस्काउंट करोगे, ठीक है। अब यहाँ पे आप अलग अलग तरीके डिस्काउंट बना सकते हो। फ्री शिपिंग, क्या फ्री शिपिंग दे सकते हो? अब हम तो फ्री शिपिंग दे रहे हैं तो हमारे लिए इरेलीवेंट है। अमाउंट ऑफ ऑर्डर है ना, डिस्काउंट है टोटल अमाउंट। अब आपको टोटल जो कस्टमर ने परचेस करा उस पर डिस्काउंट दे रहे हो, तो हमारे लिए रेलिवेंट है। अब बाय एक्स गेट वाई, सो ये आपके लिए रेलिवेंट हो सकता है अगर आप एक के साथ कोई एक स्कीम निकालना चाह रहे हो, है ना। अमाउंट ऑफ प्रोडक्ट, अब ये पर्टिकुलर प्रोडक्ट पे आपके जो भी डिस्काउंट आप दे सकते हो। ओके, हम ऑर्डर डिस्काउंट पे क्लिक करते हैं कि भाई पूरे ऑर्डर पे हमें डिस्काउंट देना है। अब डिस्काउंट कोड हम डाल देते हैं हेलो, परसेंटेज हम रख रख देते हैं दस परसेंट। हम चाहें तो फिक्स्ड अमाउंट भी रख सकते हैं कि भाई सौ रुपये ऑफ दे रहे हैं हम, है ना, या परसेंटेज दे रहे हैं। मार्केटिंग में आपके काफी काम आएगा अगर आप ऐड चला रहे हो, आप बोलो कि अभी यूज कीजिए कूपन कोड दिवाली और आप दस परसेंट ऑफ पाइए, सोचिए ना कितना एंगेजमेंट आती है। अब मिनिमम रिक्वायरमेंट क्या है कि मिनिमम परचेस अमाउंट हम कुछ नहीं रख रहे हैं, भले ही सौ रुपए की हो। सो हमें कोई मिनिमम रिक्वायरमेंट नहीं डालनी है कि कस्टमर चाहे सौ रुपए का करे, जब भी हम उसे दस परसेंट ऑफ देंगे। ऑल कस्टमर्स के लिए वैलिड है। Limit number of time this customer can be used, तो हम करें limit to one user per customer कि भाई एक कस्टमर एक ही बार यूज कर पाए कूपन। तो अब यहाँ पे हम नीचे अगर आ जाएं, अब यहाँ पे हम इसके एक टाइम फ्रेम डाल सकते हैं कि भाई ये इस टाइम से इस टाइम के लिए वैलिड रहा है। मैं चाह रहा हूँ कि दिवाली का मान लो टाइम चल रहा है, है ना, तो मान लो कि अक्टूबर में दिवाली है, तो मैं पूरे अक्टूबर ये ऐड कराना चाहता हूँ। स्टार्ट डेट, एक सेकेंड, अक्टूबर से मैं स्टार्ट कराना चाहता हूँ और एंड डेट में डाल देता हूँ अक्टूबर एंड की इकतीस अक्टूबर। टाइम हम डाल सकते हैं अपने हिसाब से, फॉर एग्जाम्पल मैंने इतना डाल दिया है। अब सेव डिस्काउंट।
और ये हमारा डिस्काउंट कूपन रेडी हो चुका है। हम किसी के साथ भी ये डिस्काउंट कूपन शेयर कर सकते हैं और कस्टमर डिस्काउंट ले पाएगा। अब ये डिस्काउंट यूज कैसे करना है मैं अभी आपको दिखाऊंगा। अभी मैं मस्ट ग्रैब पे दिखा देता हूं आपको। फॉर एग्जाम्पल हम आ गए हमारे स्टोर पे, शॉप नाउ, हमने लीड का सीओडी फॉर्म लगा रखा है इसलिए डिस्काउंट कोड यहाँ पे वैलिड नहीं है। अभी आपको दिखा दूंगा मैं जब हम शॉपिफाई के चेकआउट पेज के बारे में बात करेंगे। सो ऐसे आपका डिस्काउंट कोड रेडी हो जाएंगे। अलग अलग आप प्रोडक्ट पे डिस्काउंट दे सकते हो, जैसे मैंने आपको बताया, आप पूरे ऑर्डर पे डिस्काउंट दे सकते हो। शिपिंग डिस्काउंट पे कोई आपको वैलिड ही नहीं, आप तो फ्री शिपिंग दोगे ना तो कोई उसकी वही नहीं है। क्योंकि कस्टमर इंडिया में गाइस हजार रुपए अगर आप कोई प्रोडक्ट बेच रहे हो, अगर आप उससे पचास रुपए शिपिंग के मांग लोगे ना एक्स्ट्रा, नहीं लेगा वो आपका प्रोडक्ट। बहुत कन्वर्जन रेट आपका डाउन हो जाएगा। जहां आपके दस लोग खरीदे थे सौ प्रोडक्ट आके लोग खरीदे थे, दस परसेंट कन्वर्जन रेट हो गया। अगर मैं आप शिपिंग एक्स्ट्रा कर दोगे ना अलग से तो वही पांच परसेंट रह जाएगा कन्वर्जन रेट। तो इतना फर्क पड़ता है, इसलिए शिपिंग हमेशा फ्री दीजिए। आप एक एक्सप्रेस डिलीवरी उसके लिए अलग से चार्ज कर सकते हो। ओके, सो कई लोग प्रीमियम लेना चाहेंगे, सो आप उनको एक्सप्रेस डिलीवरी ऑफर कर सकते हो। सो मस्ट ग्रैब को हटा देते हैं हम। ओके, आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे आगे जाते हैं। डिस्काउंट हमारा क्लियर हो चुका है। सो अब हम आ जाते हैं और कोई सेटिंग है, ठीक है। यहाँ पे हमारा जो पूरा जो बेसिक्स है शॉपिफाई के वो आपको क्लियर हो चुके हैं कि सारी चीजें क्या काम करती हैं। कलेक्शन हमने समझ लिए हैं। एंड अब चलिए एक प्रोडक्ट समझते हैं कि प्रोडक्ट अगर हम अपलोड करना चाहें तो कैसे कर सकते हैं। बाकी मैं आपको इंपोर्ट करना भी सिखाऊंगा कि आप कैसे वन क्लिक में इंपोर्ट कर सकते हो पोकी की मदद से। पोकी कैसे आपको इंस्टॉल करना है वो सब बात करेंगे। सो सबसे पहले हम हमारे बेसिक वाले स्टोर पे आ जाते हैं, प्रोडक्ट पे आ गए हम। ओके, आपको प्रोडक्ट पे आने के लिए सबसे पहले क्या करना है, ऐड प्रोडक्ट। अगर आप मैनुअली ऐड कर रहे हो, ओके, हम फॉर एग्जांपल मैं एक शीट ओपन कर लेता हूँ, इसको हटा देते हैं। ओके, सो सबसे पहले गाइज आपको इस स्ट्रक्चर में रखना है। फॉर एग्जांपल मैं इस फ्लाइंग स्पिनर का प्रोडक्ट ऐड कर रहा हूँ। अब यहाँ पे हमने जायरो ट्रेडमार्क, अब ट्रेडमार्क का अगर आप रखोगे ना ट्रेडमार्क सिंबल तो एक प्रीमियम फील आता है। मैंने यहाँ पे ट्रेडमार्क कर लिया इसको, तो आप देखिए अगर मैंने व्यू करा, ठीक है, तो आप देखिए जायरो स्पिनर है ना, ट्रेडमार्क लग रहा है पूरा, हाँ भाई कि एक इन्हीं का ही कोई ओन करता है। तो अगर आप ऐसे ट्रेडमार्क का सिंबल लगाओगे और फिर प्रोडक्ट का नाम कुछ इस टाइप से रखोगे तो काफी प्रीमियम लगता है। बाकी हमने मस्ट ग्रैब में क्या करा था कि हमने तो सिंपल ही रखा था, बाकी मैं आपको ऑप्शंस बता रहा हूँ कि आप ऐसा कर सकते हो। हमने सिंपली मैजिकल फ्लाइंग स्पिनर रखा था, ये नाम भी अट्रैक्टिव है, प्रोडक्ट का नाम अट्रैक्टिव होना चाहिए। हम यहाँ पे सिंपली जायरो स्पिनर ट्रेडमार्क रहने देते हैं, ये भी काफी प्रीमियम लग रहा है। अब इसके बाद आपको डिस्क्रिप्शन कैसा रखना है, यहाँ पे आप एक स्ट्रक्चर देखोगे डिस्क्रिप्शन का, हेडलाइन, सेंटेंस और जीआईएफ या फिर फोटो। अगर आप यहाँ पे देखोगे मस्ट ग्रैब पे हम सेम फॉलो करते हैं। अब यहाँ पे आ गए शॉप नाउ, आप देखोगे हेडलाइन, ठीक है, फिर सेंटेंस हो गया पूरा, फिर अपनी जीआईएफ या photo, headline, sentence, GIF, photo. Customer India में ना या पूरे वर्ल्ड में ही अटेंशन स्पैन बहुत कम हो चुका है, पूरा टेक्स्ट से भर दोगे ना कोई नहीं देखेगा, कोई नहीं पढ़ने वाला, बोरिंग सा प्रोडक्ट पेज लगेगा। अगर आप ऐसे जीआईएफ रखोगे, फोटोज रखोगे तो बहुत एंगेजिंग लगता है। ओके, अगर मैं आपको पोर्टेबल कूलर का भी दिखाऊं, पोर्टेबल एयर कंडीशनर, सो अब इसका भी आप देखो नाम देखोगे हमने एंगेजिंग सा रख रखा है ना, पोर्टेबल एयर कंडीशनर। कूलर रख सकते थे लेकिन हमने कंडीशनर रखा है, तो नाम अट्रैक्टिव होना चाहिए। अब यहाँ पे देखोगे हेडलाइन, सेंटेंस, जीआईएफ, हेडलाइन, ठीक है, जीआईएफ रख रखा है, headline, sentence, GIF, headline, sentence, GIF, headline, sentence, GIF, बहुत सारे फोटोज आ गई। सो आप इस तरीके से यूज कर सकते हो और एंड में आप स्पेसिफिकेशंस डाल सकते हो, जैसे हमने स्पेसिफिकेशन एंड में रखा है ना, स्पेसिफिकेशंस।
ओके, और आपको मेक श्योर करना है जो बारे में आप बात कर रहे हो टाइमर, सो टाइमर की ही बात हो रही है जीआईएफ या फोटो में भी, है ना। अब अगर हम कलर की बात कर रहे हैं तो कलर का ही यहाँ पे जीआईएफ है, है ना। इरेलीवेंट फोटोज या जीआईएफ नहीं होनी चाहिए। और जीआईएफ आप बना सकते हो सिंपली कोई भी वीडियो एडिटिंग टूल में अपनी वीडियो क्लिप को छोटा करो, उसे एज ए एमपी फोर की जगह जीआईएफ सेव कर लो। तो यहाँ पे हमारा क्लियर है प्रोडक्ट पेज का। एक बार हम इसे बना लेते हैं स्पिनर, ठीक है, हम इसी को कॉपी कर लेते हैं पूरा। ओके, सो आप देखोगे किसी के भी स्टोर से आप इतना इजीली उसकी जीआईएफ हर चीज कॉपी कर सकते हो। मैंने अपने स्टोर से भी आपको करके दिखाया, सारी जीआईएफ हर चीज कॉपी हो गई मेरे स्टोर पे। ओके, इतना ईजी है कॉपी करना। एंड गाइस हमेशा से मेरा मानना है डोंट रीइन्वेंट द व्हील। जब कोई प्रोडक्ट आप प्रमोट कर रहे हो, पहले से सब कुछ अवेलेबल है और ब्रांडेड नहीं है वो, जैसे कि ये ब्रांडेड मेरी कोई इमेजेस वीडियोस नहीं है। अगर आप dropshipping करोगे किसी की भी ब्रांडेड कोई वीडियोस कोई कॉपीराइटेड नहीं है, आप सब किस एक दूसरे की यूज कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आपका खुद का प्रोडक्ट है तो, तो आपको खुद ही वीडियो बनानी होगी, उसमें से जीआईएफ निकालनी होगी। तो यहाँ पे हमारा क्लियर हो गया है, ठीक है। अब हम बात करते हैं मीडिया की, आपको कुछ पिक्चर्स अपलोड करनी होंगी। ओके, हम आ जाते हैं टेंथ मई और यहाँ पे प्रोडक्ट पेज फोटोज एंड यहाँ पे हम ये प्रोडक्ट्स की सारी फोटोज सेलेक्ट कर लेंगे। अब आप देखोगे सारी इमेजेस अपलोड हो रही है। मैंने पुश स्टार्ट बटन की कर दिया है क्योंकि इसी की अभी इमेज अवेलेबल थी। बाकी जो भी आपका प्रोडक्ट हो आप उसकी करना, क्योंकि इसमें ना मैं आपको वेरिएंट दिखा पाऊंगा। स्पिनर में एक ही वेरिएंट है तो आपको वेरिएंट नहीं दिखा पाता मैं। मान लो कि ये आपका एक प्रोडक्ट है लेकिन उसके अलग अलग वेरिएंट्स होते हैं, जैसे कि स्टार्ट इंजन बटन है लेकिन इसके अलग अलग वेरिएंट्स आप देखोगे चार कलर में है, प्लस उसके बाद स्कल वाला भी, उसके बाद ट्रांसफॉर्मर वाला भी है ना, तो अलग अलग वेरिएंट्स हैं। सो ये आप ऐसे ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हो इमेजेस को एंड ये हमारा क्लियर हो गया, ठीक है। प्राइस आप रख सकते हो, हमारी इमेजेस अपलोड हो गई। अब मान लो कि हम कह रहे हैं इसको हम बेचेंगे फाइव नाइनटी सेवन का, लेकिन मैं बता रहा हूँ इंडिया जो मार्केट है डिस्काउंटेड उनकी मेंटेलिटी है ना, तो हमेशा आपको अपने स्टोर पे डिस्काउंट देना है और फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट रहेगा तो बहुत अच्छा रहेगा। अब यहाँ पे हमने मान लो छह सौ रुपये प्राइस डाला है, तो हम यहाँ कर देंगे बारह सौ रुपए इसका कंपेयर एट प्राइस। अब चार्ज टैक्स, जैसे मैं आपको बता रहा था, टैक्सेस हम यहाँ से भी हटा सकते हैं कि भाई हमें कोई टैक्स चार्ज नहीं करने कस्टमर से, तो हमने आपसे हटा दिया, अनटिक कर दिया इसको। ट्रैक क्वांटिटी इस पे रहने दो आप, कोई दिक्कत नहीं है। आपको इस पे हमेशा क्लिक करके रखना है continue selling with, uh, when out of stock, ताकि कस्टमर खरीदता रहे भले आउट ऑफ स्टॉक भी हो ना। अगर आपका प्रोडक्ट के पास आपकी लिमिटेड क्वांटिटी है, मान लो अगर आप खुद मैन्युफैक्चरर हो या खुद का आपका प्रोडक्ट है, लिमिटेड क्वांटिटी है, तो, तो आप क्वांटिटी डाल सकते हो। लेकिन आप जहां तक आप dropshipping करोगे है ना, आपके सप्लायर को टेंशन लेनी है ना प्रोडक्ट्स की, तो और सप्लायर कई होते हैं, एक नहीं होता। तो continue selling when out of stock रखो, इससे कोई दिक्कत नहीं है। दिस प्रोडक्ट इज फिजिकल, इसे रहने दो। एड वेरिएंट, वेरिएंट की भी बात करते हैं। अब यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, एक और चीज कर सकते हो, जैसे हमने यहाँ पे भी एडिट पे क्लिक करा, आप यूआरएल हैंडल चेंज कर सकते हो। यहाँ पे आप देखिए कितना लंबा सा लिखा हुआ आ रहा है, अजीब सा लग रहा है। सो हम यहाँ पे सिर्फ जायरो स्पिनर कर देंगे, सेव कर दिया हमने, हमारी यूआरएल छोटी हो गई है ना, Manan store slash product slash gyro spinner. ये सबसे पहले कर लो। वेरिएंट्स की बात करते हैं। अब एड ऑप्शन, हम कलर हमारा है कि हमें कलर अलग अलग है, एक ब्लैक कलर है तो हम ब्लैक कर देते हैं, फिर उसके बाद हमारा एक रेड है, उसके बाद हमारा एक सिल्वर है, फिर उसके बाद हमारा एक कलर कौन सा था, ग्रे।
ठीक है, डन। और इसके बाद हमें सेव कर लेना है। अब इसके बाद आप इसे एडिट पे क्लिक करो एंड यहाँ पे वन सेकेंड वेरिएंट्स हमारा हो गए हैं। ओके, यहाँ पे नीचे वेरिएंट्स आ गए, जैसे आपने देखा, जैसे हमने डन करा, ये पहले नहीं था, अब खुल गया। सो आप अलग अलग वेरिएंट्स के लिए ना आप इमेजेस भी उनको लाइक असाइन कर सकते हो। अब हम यहाँ पे हमने क्लिक करा, अब ब्लैक वाले के साथ हमें ब्लैक करनी है असाइन, है ना, सो ब्लैक हम कर देंगे डन, रेड वाले के साथ रेड, फिर सिल्वर वाले के साथ सिल्वर, ग्रे वाले के साथ ग्रे। फॉर एग्जाम्पल मैंने ऐसे ही आप एग्जाम्पल के लिए सिलेक्ट कर दिया। सो हमने यहाँ पे सेव कर दिया। ओके, अब मैंने व्यू पे क्लिक करा, सो आप देखोगे अलग अलग वेरिएंट्स आ गए हैं। ये अभी अलग थीम है, सो इसमें इस तरीके से शो हो रहा है। बाकी हम ये थीम यूज नहीं करने वाले हैं, मैं चेंज करना आपको बताऊंगा थीम वीम सब कैसे चेंज करनी है। सो अब ये फायदा होता है, अब जैसे आप देखो हमने रेड पे करा तो रेड ओपन, सिल्वर पे करा सिल्वर ओपन, ग्रे पे करा ग्रे ओपन, है ना। हमने इमेज असाइन कर दी थी, आप चेंज भी कर सकते हो ये। और आप देखो अभी हमारा बेसिक सा प्रोडक्ट पेज तैयार हो चुका है, मतलब अभी हम एक बैकबोन तैयार कर रहे हैं, डिजाइनिंग का काम अभी हम करना स्टार्ट करेंगे। सो अभी हम इसे हटा देते हैं। ओके, प्रोडक्ट हमने सेव कर लिया। सो हमारा प्रोडक्ट हमारा रेडी हो चुका है हमारे स्टोर पे। एंड ये डॉक्यूमेंट गाइस शेयर करूंगा मैं आपके साथ, जितने भी रिसोर्सेज मैं आपको दिखा रहा हूँ पूरे फोल्डर शेयर करने वाला हूँ मैं आपके साथ। सो यहाँ पे product page done, setting up discount हमने पहले ही बात कर ली। How to read customer order, customer order read करने के बारे में वन सेकेंड, जैसे कि फॉर एग्जांपल आपको कोई ऑर्डर आया स्टोर पे, है ना, फॉर एग्जांपल ये प्रीपेड ऑर्डर है, ये रहा प्रीपेड ऑर्डर है, ये हमने इस पे क्लिक करा, मैजिकल फ्लैंक स्पिनर है। अब यहाँ पे आपको काफी सारी डिटेल्स दिखेंगी। सबसे पहले यहाँ पे आप देखोगे कस्टमर की डिटेल्स जो भी है, फोन नंबर, ठीक है, नाम, एड्रेस, लैंडमार्क, ओके, जो भी है उसका पिन कोड, अपना स्टेट आ गया, आईपी एड्रेस, है ना, आईपी एड्रेस भी पता चलती है किस आईपी एड्रेस से ऑर्डर करा है, ओके। और यहाँ पे अब कस्टमर कहता है भाई मुझे ईमेल नहीं मिली, तो आप देखिए यहाँ पे ईमेल ये दिख रही है आपको, आप रीसेंड कर सकते हो कस्टमर को, रीसेंड ईमेल। मैं अपने आप को करूँ तो मेरे पास आ जाएगी और कस्टमर को भी रीसेंड कर सकता हूँ। एक तरीके से यहाँ पे पूरी टाइमलाइन दिखा रहा है कि ऑर्डर कंफर्मेशन मिल गई है, दोबारा भी जा चुकी है। फ्रॉड एनालिसिस दिखाएगा, अगर प्रीपेड ऑर्डर है, है ना, ऑनलाइन पे करा है तो ही दिखाएगा, अभी फ्रॉड एनालिसिस लो दिखा रहा है। अब मीडियम दिखाएगा, अगर हाई दिखा रहा है तो मतलब कुछ दिक्कत हो सकती है उस ट्रांजेक्शन में, तो आपको देखना है उसको, ये काफी एक्यूरेट होता है ये। तो यहाँ पे यही सारी चीजें हैं गाइस, बस और कुछ आपके देखने के लिए यहाँ पे है नहीं। एंड जैसे हमने एमजी कर रखा है मस्ट ग्रैब, तो वही दिखा रहा है। और ये बारह हजार कुछ ऐसा ऑर्डर चल रहा है अभी, तीन सौ उनसठवां, सब क्लियर चल रहा है सबका। सीओडी कैसे वर्क करता है, सीओडी गाइस जैसे कि ये पहले से आपने देखा एडवांस सीओडी इंस्टॉल्ड है, सो हमें कुछ करने की जरूरत नहीं है, सीओडी अपने आप पहले से ही होता है। वो बाकी प्रीपेड का अगर आपको पेमेंट गेटवे यूज करना है वो मैंने आपको बता दिया कैसे आपको ऐड करना है। वो जब सीओडी पेमेंट आएगी, अगर आपको ये डाउट है कैसे आपको पेमेंट मिलेगी, तो शिप रॉकेट हम यूज करेंगे, उसके बारे में बात करेंगे जब शिप रॉकेट सेटअप करेंगे। तो शिप रॉकेट आपके अकाउंट में पैसे डालता है सीओडी के प्रोडक्ट डिलीवर होने के बाद। या कस्टमर से जीएसटी लेना है, नहीं कस्टमर से क्यों जीएसटी लेना है आपको। अब बी टू बी बिजनेस में जीएसटी की जरूरत होती है, लेकिन हम तो यहाँ डायरेक्ट टू कंज्यूमर कर रहे हैं ना, तो हमें जीएसटी की ज़रूरत नहीं है। थ्री सिक्सटी डॉलर का थीम मिलेगा। बिल्कुल आपको मैंने एक थीम नहीं दी है, तेरह थीम मैंने दी है, सारी प्रीमियम थीम्स हैं। आप रेट चेक कर सकते हो उनका, आप कोई से भी थीम यूज़ कर सकते हो। बस प्रीमियम थीम्स में ये होता है कि वो एडवांस स्टेज में यूज़ करो। अभी जो मैं आपको बेसिक थीम से बताने वाला हूँ, जो शॉपिफाई की थीम्स है खुद की, वो सुपर फास्ट होती है। अब जैसे आप अमेज़न देखोगे, दिखने में कितना बुरा है अमेज़न है ना? मैं अगर आपको दिखाऊँ, ये आपने सबने देखा ही इसमें क्या ही दिखाना। सो अमेज़न बिल्कुल बेसिक है, कोई हाई एंड ग्राफिक्स कुछ यूज़ कर रखा है नहीं, क्योंकि अमेज़न का जो गोल है वो है कि बिल्कुल फास्ट हो एकदम, ठीक है? कस्टमर इजिली ऑर्डर प्लेस कर पाए और क्लियर हो सब कुछ, है ना? उन्होंने कुछ ज़्यादा, अगर जो आप देखोगे अपनी नज़र से कि आपको लगे कि स्टोर ऐसा ऐसा होना चाहिए, ऐसे ऐसे फीचर्स होने चाहिए, नहीं। स्टोर बिल्कुल बेसिक होना चाहिए, वही सबसे अच्छा परफॉर्म करता है। जितना ज़्यादा आप कॉम्प्लिकेटेड स्टोर बनाओगे, डिज़ाइनिंग करोगे, उतना ज़्यादा कम कन्वर्जन रेट आएगा। सो मैं आपको बिल्कुल बेसिक थीम से करने दिखाने वाला हूँ स्टोर सेटअप। आप प्रीमियम थीम भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन वो मैं लेटर स्टेज के लिए आपको रिकमेंड करूँगा कि जब आप अच्छी खासी इनकम करने लग जाओ, आपका स्टोर बिल्कुल हाँ, आपको लग रहा है कि ये प्रोडक्ट मेरा चलता है, अब आप प्रीमियम थीम की तरफ़ जाओ। स्टार्टिंग में आपको ज़रूरत नहीं है प्रीमियम थीम की। सो आगे कंटिन्यू करते हैं, ठीक है। अब हम आ जाते हैं थीम सेटअप पे, जो सबसे मेन हमारा टास्क है कि थीम पूरी हमें अपना स्टोर सेटअप करना है। अब यहाँ पे हम आ गए ऑनलाइन स्टोर पे। अब यहाँ पे एक डिफ़ॉल्ट पे एक थीम हमारी इंस्टॉल्ड है, हमें ये यूज नहीं करनी है, हमें दूसरी थीम यूज करनी है सबसे पहले तो। और गाइस आप चाहो तो एक टेम्पलेट है जो आप यूज कर सकते हो, आपको मेहनत नहीं करनी पड़ेगी बिल्कुल। ये टेम्पलेट आपको प्रोवाइड करवा दिया जाएगा, माई स्टोर टेम्पलेट, जो मस्ट ग्रैब हमारा, उसका पूरा टेम्पलेट आपके स्टोर पर अपलोड हो जाएगा। बस ये आइकन्स नहीं होंगे, बाकी पूरा स्ट्रक्चर अपलोड हो जाएगा प्रोडक्ट पेज का, हर चीज का। तो यहाँ पे हमारा ये आपको प्रोवाइड करवा दूँगा मैं, और थीम्स ये रही सारी, ठीक है। एंड लेकिन मैं अभी scratch से सिखाता हूँ आपको, ताकि आप मेरी जो टेम्पलेट है उस पर डिपेंडेंट ना रहो, आपको खुद भी आता हो सारी सिस्टम से सब कैसे काम करते हैं। सो अब हम यहाँ पे चलते हैं। आप देखोगे यहाँ पे आपको पाँच थीमें और दिख रही हैं। जो सबसे फास्टेस्ट थीम है वो है गाइस सेंस, जो हम ज्यादातर अपने स्टोर्स में यूज करते हैं। फ्री थीम है, कोई आपको पैसे नहीं देने हैं। अब यहाँ पे हमने करा ऐड, इंस्टॉलिंग थीम आपको दिखा रहा है। सो दो सेकंड का टाइम लगेगा, इसमें इंस्टॉल हो जाएगी। आप पेड थीम यूज कर सकते हो, लेकिन मैं बता रहा हूँ फास्ट सबसे ज्यादा सेंस थीम है। और सोचिए अमेज़न इतनी बिलियन डॉलर, लाइक दुनिया की सबसे बड़ी कंपनी है, वो क्यों यूज नहीं कर रहा ज्यादा हाई एंड ग्राफिक्स, है ना। उसे फास्ट से मतलब है कि फास्ट होनी चाहिए, यूजर फ्रेंडली होनी चाहिए। और जो पेड थीम होती है वो थोड़ी स्लो होती है, लेकिन उसमें फीचर्स ज्यादा होते हैं, फीचर्स, <laughs> है ना। सो आप अपना देख लो, जैसा मैं आपको चीजें बता रहा हूँ सेम प्रीपेड थीम पे भी, मतलब फंबल कर रहा हूँ मैं ज्यादा, सो प्रीमियम थीम पे भी अप्लाई होंगी। आपको डिसाइड करना है आपको कौन सी थीम यूज करनी है। मैं स्टार्टिंग में, अभी आप बिगिनर हो, मैं आपको रिकमेंड करूँगा सेंस ही यूज करो। तो हम यहाँ पे सेंस थीम के साथ जा रहे हैं, ठीक है। अब हम इसे पब्लिश कर लेंगे सबसे पहले, पब्लिश। अब यहाँ पे आप देखोगे व्यू स्टोर भी आप कर सकते हो, जैसा मैंने व्यू स्टोर करा तो ये अभी हमारा स्टोर है, मनन स्टोर, आप देख सकते हो, welcome to our store Manan store. ये हमारा एक प्रोडक्ट है जो हमने अभी जायरो स्पिनर करा था। एंड आप देखोगे मस्ट ग्रैब जैसी वाइब है इसमें, है ना। वो इसलिए क्योंकि सेम थीम दोनों स्टोर यूज कर रहे हैं। सो इसे कस्टमाइज करना स्टार्ट करते हैं।
अब आपको कस्टमाइज करने के लिए इस थीम को सबसे पहले आ जाना है कस्टमाइज में। आपके सामने बहुत सारे ऑप्शंस आ जाएंगे, आपको एकदम इन्होंने ये क्या क्या हो गया सिस्टम है, ठीक है। सो आपको सिंपली सबसे पहले आपको आना है यहाँ पे राइट साइड पे टॉप पे। अब यहाँ पे आप देखोगे आप फुल स्क्रीन ऑन कर सकते हो, फुल स्क्रीन पे स्टोर दिखेगा, मोबाइल पे कर सकते हो, फिर डेस्कटॉप पे कर सकते हो। आपको हमेशा अपना स्टोर एडिट करना है फोन पे। जैसा मैंने अभी आपको लाइव दिखाया कि आपको 0.1% विजिटर्स आएंगे डेस्कटॉप से, सारे विजिटर्स आपको मोबाइल से आने वाले हैं। तो आपको डेस्कटॉप पे इतनी मेहनत करनी क्यों है ना, मेन फोकस करो मोबाइल पे ही काम करो। सो मोबाइल पे ही एडिट करने वाले हैं पूरा स्टोर। और ये एक एक्टिव इंस्पेक्टर है, जो भी चीज आप, जैसे हमने इसे एक्टिवेट कर दिया यहाँ पे, है ना। सो जो भी हम लाइक एलिमेंट एडिट करेंगे, मान लो ये सेक्शन हम एडिट कर रहे हैं, सो आप देखोगे अनाउंसमेंट बार पे आपको एक बॉर्डर दिखेगा ब्लू कलर का ना। अगर हम इसे डीएक्टिवेट कर देंगे तो हमने इस पे क्लिक करा, कोई बॉर्डर नहीं है। तो आपको हमेशा इसे एक्टिवेट करके रखना है ताकि आपको पता चले कि आप किस एलिमेंट पे काम कर रहे हो। अब ये दो सेक्शंस में काम करता है। सबसे पहले एक सेक्शन हो गया, अनाउंसमेंट बार है, ये सेक्शन है और सेक्शन के अंदर ब्लॉक होता है जिसके अंदर कंटेंट होता है हमारा। हम मस्ट ग्रैब जैसा इसे बनाएंगे। सबसे पहला summer sale enjoy 50% off, winter आ जाए तो विंटर सेल 50% ऑफ, हमेशा काम करती है trick. Welcome to our store की जगह हम कर देंगे समर सेल एंजॉय 50% ऑफ। आप देखो ऊपर चेंज हो गया है। सेव कर लो, सेव करते रहो, कभी आपका वाईफाई चले जाए या फोन का नेट जो भी आप यूज कर रहे हो। और ये हमारे अंडू और रीडू के ऑप्शन है, अगर आपसे कुछ भी गलती हो जाए आप अंडू कर दो, है ना, वापस से आप देखो वेलकम टू आवर स्टोर हो गया, ठीक है। आप रीडू भी कर सकते हो, ये ऑप्शन तो आपको पता ही होंगे। सो हमारा ये जो अनाउंसमेंट बार है वो डन हो चुकी है हमारी। आप ब्लॉक आप समझ ही गए होंगे। सबसे पहले सेक्शन होता है जिसके अंदर ब्लॉक होता है और जिसके अंदर हमारा कंटेंट होता है। जो हमारा समर सेल आप देखोगे कंटेंट है। सो ये हमारा डन हो गया। ये हमारा हेडर है, जैसा आप देखोगे वन सेकेंड हेडर मैंने हाइड कर दिया। और गाइस आपको हर सेक्शन और ब्लॉक के साथ आप देखोगे कि आपको एक आई का बटन दिख रहा है, इससे आप हाइड और अनहाइड कर सकते हो उस सेक्शन को और ब्लॉक को भी। सो अब हम यहाँ पे हेडर पे आ गए। अब हेडर यहाँ पे काफी सारे ऑप्शन है, सो हम इसे छोड़ देते हैं, इसका हमें कोई काम नहीं है। मेन्यू, अब ड्रॉप डाउन मेन्यू हमें कैसा चाहिए, अब ये काफी सारे ऑप्शंस ना आपको पीसी पे समझ आएंगे। सो हम इसे पीसी पे कर लेते हैं। अब आप देखोगे हमने ड्रॉर पे क्लिक कर दिया तो पीसी पे ही हमारा ड्रॉर का ऑप्शन आ गया, एक ड्रॉर खुलेगी। हमें एक मेगा मेन्यू चाहिए था, तो मेगा मेन्यू है, हम हमेशा यही सेलेक्ट करेंगे, ये सबसे अच्छा वर्क करता है। और एक ड्रॉप डाउन में क्या होगा गाइस, जिस भी आप एलिमेंट पे क्लिक करोगे एक ड्रॉप डाउन मेन्यू खुल जाएगा। सो ये हमारे भी काम करनी है, हम इसे मेगा मेन्यू पे रहने देते हैं। स्टिकी हेडर हमें चाहिए ऑन स्क्रॉल हमारा, ऑलवेज ऑन स्क्रॉल हमारा नहीं से रहने देते हैं, ठीक है। आगे यहाँ पे मैं कोई काम नहीं है। सो हम बिल्कुल इसको कोशिश करेंगे कि मस्ट ग्रैब की तरह बनाएं। और आपको सेम अगर इतनी सारी मेहनत नहीं करनी, टेम्पलेट मिल जाएगा, उसे अपलोड करो। ये सारी चीजें जो भी आप देख रहे हो सब आपको एक टेम्पलेट के थ्रू ही आपको रेडीमेड मिल जाएंगी, बनी बनाई रेडीमेड काम होगा। अब हम यहाँ पे वन सेकेंड, हमारा हेडर डन, उसके बाद हमने क्या डाल रखा है, ठीक है सेम यही है। यहाँ पे हमारी प्रोडक्ट की इमेज है, जो इमेज आप देख रहे हो, अभी हम इस इमेज को चेंज कर सकते हैं। One second, browse latest products, सबसे पहले इसको चेंज करते हैं, मैजिकल फ्लाइंग स्पिनर।
सो हमारा अनाउंसमेंट बार डन हो चुका था, हेडर हमारा डन हो चुका था। हम आ चुके हैं इस सेक्शन पे, जहाँ आप देखिए ब्लू है ना, जैसे मैंने इस पे क्लिक करा, अब ब्लू हमारा एक्टिवेट हो रखा है, हम इस सेक्शन पे काम कर रहे हैं। अब हम इस ब्लॉक में आ गए, तो इस ब्लॉक में हमने मैजिकल फ्लाइंग स्पिनर डाल दिया। बटन में हमें प्रोडक्ट चाहिए, हमें प्रोडक्ट कौन सा चाहिए, प्रोडक्ट और हमारा जायरो स्पिनर, कि हम चाहते हैं कि जब भी कोई शॉप नाउ पे क्लिक करे, आप चाहे तो पर्टिकुलर प्रोडक्ट को ओपन करवा सकते हो, आप चाहे तो सारे प्रोडक्ट्स ओपन या पेज या कुछ भी आप ओपन करवाना चाहो, सारी चीजें आपको यहाँ पे दिख रही है। हमने जायरो स्पिनर पे क्लिक कर दिया। अब उसके बाद आपको आ जाना है फीचर्ड कलेक्शन पे, जो आपका नीचे आ रहा है। वन सेकेंड, हम इमेज को कर लेते हैं, सेकेंड नन कस्टम सीएसएस। अब यहाँ पे जो आपकी इमेज है आप चेंज कर सकते हो, जैसा आपका इमेज दिख रही है ना। अब यहाँ पे फॉर एग्जाम्पल हमें चाहिए कि भाई हमें पर्टिकुलर ये इमेज चाहिए। अब आप देखोगे ये इमेज ओपन हो गई। अब मस्ट ग्रैब में भी हमने सेम कर रखा है, फ्लाइंग स्पिनर। जो भी हम क्या करते हैं कि ज्यादातर जब हम प्रोडक्ट कोई भी स्टोर ओपन करते हैं, जो नॉर्मल जो भी एक बिहेवियर होता है वो ये होता है कि यार बहुत सारे प्रोडक्ट्स होने चाहिए, जैसे अमेज़न पे लाखों प्रोडक्ट्स हैं, हमारे पे कम से कम सौ तो हो, लेकिन आपको ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। स्टार्टिंग में आप एक दो प्रोडक्ट या मैक्सिमम तीन प्रोडक्ट से स्टार्ट करो, अपने स्टोर पे अपलोड करो, और जो आपको लग रहा है कि बेस्ट है स्टार्टिंग में उसको लाइक फीचर करो अपने स्टोर पे, स्टोर के होम पेज पे। और होम पेज पे गाइस कोई आने ही नहीं वाला है। जैसे अभी मैंने बताया कि प्रीपेड ऑर्डर्स कोई करने ही नहीं वाला है, जीरो पॉइंट वन परसेंट लोग करने वाले हैं, डेस्कटॉप से कोई आने ही नहीं वाला है, सारे 99.9% मोबाइल से आने वाले हैं। ऐसे ही होम पेज पे कोई आने ही नहीं वाला है, जीरो पॉइंट वन परसेंट लोग होम पेज पे आने वाले हैं। तो हमें होम पेज पे इतनी मेहनत भी नहीं करनी है, हमें प्रोडक्ट पेज पे मेहनत करनी है, वो भी हम आगे बात करेंगे। तो आप देखोगे प्रोडक्ट पेज हम यहाँ से ओपन कर सकते हैं। सो यहाँ से हमारी हमने इमेज सेलेक्ट कर ली, मैजिकल फ्लाइंग स्पिनर हमने सेलेक्ट कर लिया, एंड हेड हेडलाइन का साइज हम चाहे तो स्मॉल या लार्ज कर सकते हैं, यहाँ से आप देख रहे हो। वन सेकेंड, इसे मोबाइल पे वापस कर लेते हैं, मीडियम ही सही है, छोटा ज़्यादा वैसा लग रहा है। शॉप नाउ ठीक है। फीचर्ड प्रोडक्ट हमने क्या यहाँ पे फीचर्ड प्रोडक्ट लगा रखा है? नहीं, हमने कोई फीचर्ड प्रोडक्ट नहीं लगा रखा। सो हम यहाँ पे भी इसको हम हटा देते हैं, फीचर्ड कलेक्शन को हम डिलीट कर देते हैं, हमने यहाँ पे डिलीट कर दिया फीचर्ड कलेक्शन। हम यहाँ पे add footer, email sign up को हम हटा देते हैं, इसका कोई काम नहीं है हमें। ईमेल साइन अप हमने रख रखा है, हाँ रख रखा है हमने ईमेल साइन अप, हमसे गलती हो गई तो हम अंडू कर देंगे, ठीक है। सब्सक्राइब टू ईमेल जैसा आप देखोगे आ गया, हमने यहाँ भी रख रखा है, be the first to know about the collection and exclusive offers, ठीक है। सेव कर लिया हमने इसको, डन। अब जैसे कि आप देखोगे हमारे स्टोर पे फुटर नहीं है, जैसे मैंने आपको बताया था ना, हमारे स्टोर पे यहाँ फुटर है मस्ट ग्रैब पे, जो हम स्टोर बना रहे हैं इस पे फुटर नहीं है, तो हमको फुटर में ऐड ब्लॉक करना है। मैं आपको नीचे कर देता हूँ, स्क्रीन को दिख नहीं रही है, तो मुझे भी नहीं दिख रही है ढंग से। <laughs> सो हम यहाँ पे आ गए और मेन्यू पे आ जाएंगे, आप देखोगे क्विक लिंक्स हमारी आ चुकी है यहाँ पे। एंड अब हम एक और ब्लॉक ऐड कर देते हैं जो कि हमें चाहिए टेक्स्ट की फॉर्म में। अब यहाँ पे हम हेडलाइन डाल देंगे लेट्स टॉक।
Let's talk. अभी यहाँ पे हमने अगेन मनन स्टोर से हमने मस्ट ग्रैब से मनन स्टोर कर लेना है। ये मैं आपको सारी इजी तरीके बता रहा हूँ ताकि आपको इतना सारा दिमाग ना लगाओ ना, फोकस होना चाहिए जल्द से जल्द आपका स्टोर लॉन्च हो जाए, आप ऐड चलाओ और आपको अर्निंग स्टार्ट हो, है ना। क्योंकि अगर मैं आपको सारा टाइम आप लगा दोगे सारी चीजें करने में, एनर्जी तो आपकी वहीं चली जाएगी सारी। मेन अभी हमारा गोल है कि जल्द से जल्द हमारा स्टोर लॉन्च हो जाए। और हम चाहे तो इसका बैकग्राउंड चेंज कर सकते हैं, ये हमने व्हाइट कर दिया, ओके ठीक है। अब यहाँ पे आप देखोगे हमने कुछ वाई बाय फ्रॉम अस और टेस्टिमोनियल्स लगा रखे हैं। इसके लिए हमें एक मल्टी कॉलम ऐड करना पड़ेगा। हम इसे यहाँ पे बंद कर देते हैं, वन सेकेंड, हेडर ठीक है। हमें ऐड सेक्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आप देखोगे ये सारे आप options, featured collections, featured products, collection list, ये सब एक्सप्लोर कर सकते हो आप। Rich text, image with text, image banner, slide show, ठीक है। हमें मल्टी कॉलम चाहिए, हमने मल्टी कॉलम पे क्लिक करा और यहाँ पे आप देखोगे हमारा टेस्टिमोनियल की तरह हमारे कॉलम ओपन हो चुका है। हमें सिंपली ये भी हमें सेलेक्ट कर लेना है, सेकंड मल्टी कॉलम, यहाँ पे हमने टेस्टिमोनियल लिखा, यहाँ पे हम सेम कॉपी कर लेंगे। आप अपने हिसाब से नाम और ये सब चेंज कर सकते हो। ओके, ग्रेट बाइंग एक्सपीरियंस, मतलब ये अलग-अलग ब्लॉक्स हैं, जैसे मैंने आपको बताया ब्लॉक के अंदर कंटेंट है। अब मैं अलग-अलग ब्लॉक्स पे क्लिक कर रहा हूँ, जैसा आप देखोगे, वन सेकेंड, लव डाई परचेस। तो गाइस काफी लोगों को एक बार में समझ में नहीं आएगा, तो आप ये रिकॉर्डिंग दोबारा देखिए, स्टेप बाय स्टेप फॉलो कीजिए। तो कोई भी आपको प्रॉब्लम आए तो आप ग्रुप में पूछ सकते हो, हमारे व्हाट्सएप पे हमें कांटेक्ट कर सकते हो, हम आपकी पूरी हेल्प करेंगे। फर्स्ट टाइम यूजर के लिए ना थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है ये चीजें, मैं समझता हूँ। सो आप देखोगे हमारा टेस्टिमोनियल सेक्शन हमारा रेडी हो चुका है। अब बटन के लिए हम क्या करेंगे, जो हमारे बटन शो हो रहा है, सो मल्टी कॉलम टेस्टिमोनियल्स नीचे आ जाते हैं, बटन लेबल हमने इसे हटाया, बटन हमारा खुद ही हट गया ना। बस बटन का जो टेक्स्ट है वो हमें रिमूव करना है, वो बटन अपने आप रिमूव हो जाएगा। सो हमारा एक मल्टी कॉलम रेडी हो चुका है। हमें सेकंड मल्टी कॉलम चाहिए, हमने अगेन ऐड पे क्लिक करा, ऐड सेक्शन, ओके। सो यहाँ पे अगेन हमें आ जाना है लोएस्ट प्राइस्ड ऑफर, तो यहाँ पे हमने क्लिक करा लोएस्ट प्राइस्ड ऑफर, ठीक है। आप ये नीचे वाला टेक्स्ट आप रिमूव कर सकते हो। तो यहाँ पे आप देखोगे सेम ऐसा ही हो गया, lowest priced offer and why buy from us. एक सेकंड, यहाँ पे हमें why buy from us, okay, enjoy free shipping, ये टेक्स्ट हमने हटा दिया, कैश ऑन डिलीवरी अवेलेबल, फिर हम इस पे आ गए, हमने इसे ऐड करा, ये टेक्स्ट हमने हटा दिया, ठीक है। एक हम और कॉलम ऐड करेंगे, हमने और कॉलम ऐड कर दिया। अब यहाँ पे 24/7 सपोर्ट अवेलेबल से हमने हटाया और इसको हमने ऐड कर दिया। अब यहाँ पे आप देखोगे हमें कुछ ये थोड़ा सा फीका फीका लग रहा है ना, सिर्फ टेक्स्ट टेक्स्ट है। तो यहाँ पे आप देखोगे हमने कुछ आइकन्स ऐड कर रखे हैं। सो अभी आइकन के लिए आपको सिंपली गूगल पे जाना है, गूगल पे जाइए और सिंपली लिख दीजिए आइकन फॉर वेबसाइट, ओके। और ये आपको फर्स्ट वेबसाइट दिख जाएगी और आपको इस पे क्लिक कर देना, आपको बहुत सारे आइकन्स मिलेंगे इस पर। सबसे पहला हमारा रेटिंग का आइकन है, तो हमें रेटिंग पे क्लिक करना है। रेटिंग आप देखोगे यहीं से हमने भी आइकन लिया है, सो हमारा आइकन आ गया है। हमें सिंपली पीएनजी सेव कर लेनी है, फ्री डाउनलोड, ये हमारी डाउनलोड हो गई। सेकंड हमारा ट्रक का आइकन है, सो हमें ट्रक लिखना है, ये हमारा ट्रक का आइकन आ गया, पीएनजी फ्री डाउनलोड। सेकंड हमारा कैश ऑन डिलीवरी, ये आप देखोगे ये हमारा एक कैश ऑन डिलीवरी का ये वाला आइकन अच्छा लग रहा है, ये ले लेते हैं हम। अपने हिसाब से आप आइकन सेलेक्ट कर सकते हो। और यहाँ पे हमारा सपोर्ट का आइकन, कस्टमर सपोर्ट ले लेते हैं हम। अब यहाँ पे आप कोई सा भी आइकन सेलेक्ट कर सकते हो, हम देख लेते हैं ये वाला, ठीक है, हमने ये यूज कर रखा है, ठीक है, फ्री डाउनलोड। ये हमारे सारे आइकन्स डाउनलोड हो गए हैं। अब आपको क्या करना है, हर कॉलम पे आना है और आप देखोगे इमेज का ऑप्शन है, आपको सिंपली अपलोड करना है, ऐड इमेजेस, डाउनलोड। चार हमारी इमेजेस हैं, वन सेकेंड हट गई, ओपन। तो सारे के सारे आइकन हमारे अपलोड हो रहे हैं, इसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा, हो चुके हैं अपलोड। सबसे पहले हमने रेटिंग का आइकन डाल दिया, फिर उसके बाद हमने डाल दिया ट्रक का आइकन, फिर हमने डाल दिया कैश ऑन डिलीवरी का आइकन, फिर हमने यहाँ पे सपोर्ट का आइकन एंड में, ठीक है। हेडिंग साइज यहाँ पे हम small, medium, 1/3 कॉलम, ठीक है, यहाँ पे हमने 1/3 कॉलम कर दिया है। एक कॉलम जो ये आइकन्स है काफी बड़े लग रहे थे, सो हमने यहाँ पे मल्टी कॉलम में आके इमेज विड्थ आप देखो ये अभी क्या हो रखा था, फुल विड्थ हो रखी थी इसलिए बड़ी दिख रही थी, है ना। सो हमने 1/3 कर दिया इसको, अब ये छोटी हो गई। अलाइन हम सेंटर कर देंगे। अब आप देखो कितना अच्छा लग रहा है ना। कैश ऑन डिलीवरी का तो मेरे ख्याल से मस्ट ग्रैब से भी अच्छा लग रहा है, ये चेंज करना पड़ेगा हमें भी, ठीक है। बटन लेबल हमें हटाना होगा, अगेन कोई काम नहीं है। सो आप देखोगे हमारा बेसिक जो हमारा स्ट्रक्चर रेडी हो चुका है, हमारी इमेज हो गई, जो भी हमारा फीचर्ड प्रोडक्ट है, यहाँ से कस्टमर डायरेक्टली ओपन खरीद सकता है। यहाँ पे टेस्टिमोनियल आ गया, यहाँ पे वाई बाय फ्रॉम अस आ गया, और ये हमारा बेसिक सेटअप हमारा रेडी है।
अब हमारा क्या रहता है, वन सेकेंड। सो गाइस किसी को कोई डाउट है चैट बॉक्स में आप लिख सकते हो। साइट नेम मैं बता चुका हूँ, वैसे तो मैं चार बार लिंक भेज चुका हूँ, मैं दोबारा भेज रहा हूँ लिंक मस्ट ग्रैब डॉट इन। और अपनी जो हम जिस वेबसाइट पे हम काम कर रहे हैं उसका भी लिंक मैं आपको भेज देता हूँ, मनन स्टोर डॉट इन। आप देखोगे ये हमारा स्टोर लाइव है, जैसे मैंने मनन स्टोर डॉट इन लिखा, इसको हम ठीक करते हैं। पीसी पे आप देखो थोड़ा इस तरीके से आ रहा है, इसको हम ठीक कर सकते हैं। सो हम ऐसे आ गए, हमने यहाँ पे मल्टी कॉलम पे हमें सेलेक्ट करना है, number of column on desktop हमने फोर करा और आप देखो अब ये सारे अलाइन हो गए एक ही रो में, है ना। सो हमने इसे सेव कर लेना है। टेस्टिमोनियल क्या है? टेस्टिमोनियल बेसिकली एक प्रूफ है ना कि सामने वाला जब आ रहा है स्टोर पे उसे दिख रहा है अच्छा लोगों ने रेटिंग दी है, तो ये प्रूफ है। बाकी वन परसेंट से भी कम लोग आने वाले हैं होम पेज पे, सो हमें बस इतना ही काम काफी है। एंड अभी प्रोडक्ट पेज पे हम करेंगे जो अच्छे से रिव्यू डालेंगे, फाइव स्टार सब कुछ दिखेगा, वो हम प्रोडक्ट पेज पे काम करेंगे। सो यहाँ तक गाइस सबका क्लियर है। प्रोडक्ट पेज पे बढ़ते हैं, फिर आगे देख लेते हैं। हमारा थीम हमने समझ ली है, कलेक्शन हमने समझ लिया है, अंडरस्टैंडिंग थीम सेक्शन ब्लॉग हमने समझ लिया है, हमने होम पेज बना लिया, हम प्रोडक्ट पेज की तरफ बढ़ने वाले हैं। वन करोड़ प्रोडक्ट पेज, कि कैसे एक ऐसा प्रोडक्ट पेज जो आपको एक करोड़ तक का रेवेन्यू करके दे। भाई प्रोडक्ट कहाँ से ले और कॉपी करें, प्लीज एक बार बता दो। प्रोडक्ट कहाँ से ले और कॉपी करें, कॉपी कैसे करें, उसके बारे में आगे बात करेंगे। वो पोकी है, जब ऐप वाले सेक्शन में हम आएंगे सो बात करेंगे पोकी के ऊपर। अभी ये समझना भी जरूरी था कि मान लो आपको कहीं नहीं मिल रहा है प्रोडक्ट कॉपी करने के लिए, आप खुद से कैसे अपलोड कर सकते हो। सो ये समझना हमारा जरूरी था, जो हमने समझ लिया है। जीएसटी अप्लाई के लिए आपको हजार रुपए में कोई भी सीए जीएसटी आपके लिए अप्लाई कर देगा। ओके, स्टार्टिंग में आपको जरूरत नहीं है, चालीस लाख तक टर्नओवर कर सकते हो। जब भी चाहिए तो रिकमेंडेड है। जो दो सेशंस हमने करे हैं उसमें हमने टैक्सेशन की बात करी, आपको क्लियर हो जाएगा आपको जीएसटी लेना है नहीं लेना। ओके, आगे बढ़ते हैं। थोड़ा बहुत अपनी नींद को उड़ाइए और काम की बात चल रही है एकदम। आपका अगर ये एक बार थोड़ी बहुत मेहनत लगेगी स्टार्टिंग में स्टोर सेटअप करना, ये सब चीजें करना, उसके बाद ये प्रोसेस एक बार सेटअप हो जाएंगे ना, फिर कंसिस्टेंट अपना थोड़ी बहुत मेहनत लगनी है और काम चलता रहेगा। ऐसे मैं स्टोर डिजाइन करता हूँ अगर, अब वैसे मैं खुद डिजाइन नहीं करता, डिजाइनर है हमारे पास जो स्टोर डिजाइन करते हैं, सारा काम करते हैं। आपका बस स्टार्टिंग में पूरा मेहनत है, पूरा सेटअप की, उसके बाद ऑटोमेशन पे चलेगा। आप एक दो घंटे है ना काम कर रहे हो, सारा काम अपने आप हो रहा है। तो स्टार्टिंग की मेहनत है एंड एक बार समझ लीजिए, सो आपके लाइफ टाइम काम आने वाली स्किल्स हैं। स्क्रीन शेयर करते हैं, आगे बढ़ते हैं। सो प्रोडक्ट पेज के बारे में बात करते हैं। सो आपको गाइस सिंपली प्रोडक्ट पेज पे आने के लिए यहाँ पे आपको दिख रहा है होम पेज। ओके, आपको प्रोडक्ट पेज पे क्लिक कर देना है, डिफॉल्ट प्रोडक्ट। अब आप देखोगे आपका प्रोडक्ट पेज ओपन हो चुका है। एंड सबसे पहले आपको आ जाना है, आप यहाँ पे आप देखोगे आपको सबसे पहले आपने देखा डिफॉल्ट प्रोडक्ट पेज पे क्लिक करते ही हमारी सारी सेटिंग्स चेंज हो गई लेफ्ट कॉर्नर की जो भी है ना। आप देखो यहाँ पे अनाउंसमेंट बार वही है, हेडर वही है क्योंकि ये हमेशा रहता ही है। एंड यहाँ पे प्रोडक्ट इन्फॉर्मेशन हो गई, हम चाहे तो इसे हटा सकते हैं। देखिए आप प्रोडक्ट इन्फॉर्मेशन पूरा गायब हो गया, हमें लेकिन ये चाहिए। अब हम आ जाते हैं एक बार मस्ट ग्रैब पे, जो हमारा एग्जाम्पल स्टोर है।
यहाँ पे टेक्स्ट जो यहाँ पे आप देखोगे मनन स्टोर लिखा है, हमने यहाँ पे बेस्ट सेलर लिखा है और बेस्ट सेलर आप यहाँ पे चाहे तो बेस्ट सेलर लिख सकते हो, मनन स्टोर है यहाँ पे। अब जैसे हमने बेस्ट सेलर कर दिया यहाँ पे, आप चाहे तो top rated in cars category, top rated in beauty category, है ना, कुछ भी लिख सकते हो आप। बेस्ट सेलर हमारे लिए अच्छा काम करता है, अपने आप में सोशल प्रूफ है कि यार बेस्ट सेलर अच्छा बिक रहा है तो ले लूँ ना। सो हम यहाँ पे बेस्ट सेलर रखते हैं। उसके बाद आया टाइटल, इसे सेव कर लेते हैं, ठीक है। टाइटल हमारे यहाँ पे डन है, प्राइस, ठीक है। उसके बाद ये अभी हम बात करेंगे शिपिंग कैलकुलेटर, चेकआउट, सो ये सारी चीजें कैसे हटानी है उसके बारे में बात करेंगे कि कस्टमर ना एकदम से ऑर्डर ही नहीं करेगा जब वो देखेगा शिपिंग भी पे करनी पड़ेगी चेकआउट पे। सो ये चीज अच्छी नहीं लगती है। अभी हटाने की बात करेंगे कि अभी आप देखिए हमारे स्टोर पे ऐसा कुछ नहीं है ना, हमने इंक्लूसिव ऑल टैक्सेस कर रखा है। सो आपको भी यही करना है, अभी बताऊंगा ये सब कैसे करना है। अभी वेरिएंट यहाँ पे हमारे डन है, ओके। एंड यहाँ पे आप देखिए कि ठीक है, यहाँ पे सब वेरिएंट सब क्वान्टिटी सेलेक्टर, ठीक है, क्वान्टिटी सेलेक्टर यहाँ पे सब सेम है। और जो आप ये देख रहे हो कि हमने सिंगल पेज कर रखा है, ये सिंगल बटन कर रखा है, और यहाँ पे हमारा चेकआउट पेज खुल रहा है रिलीज इट का। सो ये हम एप्स वाले सेक्शन में बात करेंगे, वहां पे हम एक ही बटन कर देंगे सिंपल, ठीक है, जिसे क्लियर रहता है कस्टमर के लिए, वरना कस्टमर ना कंफ्यूज रहता है। जो हमारे ऑर्डर्स आने वाले हैं ज्यादातर जोन फोर जो टीयर थ्री सिटीज है ना वहां से आने वाले हैं। सो वहां पे लोग इतने पढ़े लिखे नहीं है, सो ये ज्यादा ऑप्शन देना उनको ना, लाइक होता है ना कि दुकान पे जब दस प्रोडक्ट्स दिखाएंगे आप कंफ्यूज हो जाओगे, तो ये ज्यादा ऑप्शन दिखाओगे कस्टमर कंफ्यूज हो जाएगा। तो हम इसे एक ही बटन करेंगे एंड बाय बटन हमारे यहाँ पे सही है, ठीक है। यहाँ पे डिस्क्रिप्शन हमारा डन है। शेयर, हमें शेयर का ऑप्शन हटाना है तो इसे हम डिलीट कर देंगे, कोई काम नहीं है इसका। रिलेटेड प्रोडक्ट्स, इसका हमें कोई प्रोडक्ट्स नहीं दिखाने, आप चाहे तो दिखा सकते हो, हमें नहीं दिखाने हैं। वन सेकेंड, एड सेक्शन पे क्लिक करेंगे एंड मल्टी रो कॉलम, हम दोबारा से यहाँ पे मल्टी रो कॉलम हमें बनाने होंगे। जैसा आप देखोगे सबसे पहले मल्टी रो कॉलम से बनाने से पहले ये बना लेते हैं, ये क्वालिटी एश्योरेंस वाले, वन सेकेंड डिलीट, क्योंकि यहाँ पे भी हमें ये वाले ऑप्शंस देने हैं। जैसा आप देखोगे ना वाई बाय फ्रॉम अस, क्योंकि ये चीजें यहाँ पे भी चाहिए प्रोडक्ट पेज पे। होम पेज पे तो हमने डिजाइन कर ली, प्रोडक्ट पेज पे भी चाहिए होंगी। सो मैं शॉर्ट में बता दूंगा आपको कि डिटेल में तो मैं बता चुका हूँ। सो अभी हमें ऐसा कोलैप्सिबल जो रोज है ना वो ऐड कर लेते हैं, देखिए कितनी अच्छी लगती है। So add block collapsible row, ठीक है, हमें तीन चाहिए, सो हम एक और ऐड कर लेते हैं, कोलैप्सिबल रो, कोलैप्सिबल रो, तीन हमारी ऐड हो गई। अब हम फर्स्ट वाली पे जाएंगे और हमने ये कर रखा है quality assurance, okay, so quality assurance, क्वालिटी एश्योरेंस में हमने क्या डाला है, टेक्स्ट सेम आपको कॉपी करना है और बाकी आप चाहो तो अपने हिसाब से भी लिख सकते हो, ठीक है। रो कंटेंट हमने डाल दिया। अब आप देखो जैसी सामने वाला देखेगा तो उसे अच्छा लगेगा, अच्छा ये क्वालिटी एश्योरेंस है। अब यहाँ पे हम आइकन चेंज कर सकते हैं। हमने क्या कर रखा है, चेक मार्क है, सो ठीक है, चेक मार्क अभी सही है। सेकंड रो पे आ जाएंगे हम। सेकंड रो पे हमें शिपिंग डालना है। ओके, शिपिंग, शिपिंग। अब यहाँ पे हमने शिपिंग गाइस आपको अपने हिसाब से देखनी है। कहीं अगर आप खुद सेल्फ आपका प्रोडक्ट है जो आप शिप कर रहे हो खुद से, सो आपको देखना है कि आप टाइम सही मेंशन करो। हमने यहाँ पे लिख रखा है order are processed and shipped within seventy two hours, है ना, तीन दिन के अंदर हम शिप कर देंगे। हो सकता है आप जल्दी शिप करो, अगले दिन करो तो फोर्टी एट आवर्स भी कर सकते हो। Deliver within three to seven days, तो इतने दिन में हो जाए डिलीवर, इसलिए हमने रखा है। फ्री शिपिंग हम दे रहे हैं, तो हमने वो मेंशन कर रखा है। जैसा आप देखोगे अगर हम यहाँ से हटा दें, ठीक है, ये ऐसा ही बिना स्पेस के अच्छा लग रहा है। तो शिपिंग हमारी डन है। शिपिंग में हमें ट्रक का आइकन देना है, तो ट्रक का आइकन यहाँ पे ही आपको दिख जाएगा, ठीक है, ट्रक का आइकन आ गया। टी लिखना है आपको, वो आई थिंक आपको दिखा दिखानी होगी ट्रक, ये देखिए आइकन में, ठीक है। सो यहाँ पे कोलैप्सिबल रो में आ जाते हैं दोबारा। थर्ड रो में हमने क्या डाला है, मनी बैक गारंटी। ये सबसे ज्यादा जरूरी है, एक मनी बैक गारंटी देना, कस्टमर को हो सकता है आपका प्रोडक्ट अच्छा ना लगे। सो यहाँ पे हमने मनी बैक गारंटी और यहाँ पे हमारा चेक मार्क और यहाँ पे हमें आइकन क्या डाला है, ठीक है, आइकन हमें देखना होगा। सो आर हमें क्लिक करना है, इस रिसाइकल के नीचे रिटर्न है, ठीक है। सो हमारा डन हो गया। Get in touch with our support team to return, okay सब ठीक है। सो हमारे कोलैप्सिबल रो हमारी डन हो चुकी है, काफी अच्छी दिखती है। जैसा आप देखोगे प्रीमियम लुक आता है स्टोर पे। और इसके बाद हमें जो मल्टी कॉलम मैंने आपको बताया था, ओके, वही सेम चीजें हैं पूरा, जैसे हमने एक बनाया था वाई बाय फ्रॉम अस, यहाँ पे हमने वाई बाय फ्रॉम अस डाल दिया, ठीक है। एंड इसे हम सेंटर कर लेते हैं पहले से ही, सेंटर फुल विड्थ हम पहले से वन थर्ड कर लेते हैं, ओके। यहाँ पे हम अगेन लो प्राइस्ड, लो प्राइस जल्दी जल्दी से मैं बना देता हूँ। सो गाइज ये हमारा रेडी हो चुका है प्रोडक्ट पेज, आप देखिए कैसा लग रहा है। सो स्टार्टिंग में ये जो हमने करा ना, आप देखो सेंटर लाइन नहीं है, सो हम इसे सेंटर लाइन कर सकते हैं इजिली। हमें प्रोडक्ट पेज से करना होगा, यहाँ से नहीं होगा। अब ये कह रहा है ना लाइन करने के लिए हमें प्रोडक्ट पेज पे जाना होगा, सो हम इसे जल्दी से सेंटर लाइन कर लेते हैं, अच्छा नहीं लग रहा है ये। प्रोडक्ट पेज पे आ गए हम, हमने जायरो स्पिनर खोला, हमने इस कंट्रोल ओल पे क्लिक करना है, कंट्रोल कमांड ओल, जैसे मैं मैक यूज कर रहा हूँ तो आप अगर माइक्रोसॉफ्ट क्या बोलते हैं उसको विंडो यूज कर रहे हो तो आपको कंट्रोल ओल करना है, ठीक है। और यहाँ पे अलाइनमेंट में आपको सेंटर कर लेना है, सो आपका सेंटर लाइन हो जाएगा। अगर यहाँ आप देख सकते हो कि हम इसको पैराग्राफ की जगह हम हेडलाइन भी कर सकते हैं, सो और बड़ा हो जाएगा, ठीक है। सो आप ऐसे एक्सप्लोर कर सकते हो, इसको बोल्ड कर सकते हो, इटैलिक, ठीक है, अंडरलाइन कर सकते हो, जैसा आप देखोगे ये अंडरलाइन हो गया, कुछ आपको करना है, okay, left align, right align. यहाँ पे आप इमेज ऐड इंसर्ट कर सकते हो, वीडियो इंसर्ट कर सकते हो। सो इसे सेव कर लेते हैं हम।
और यहाँ पे हमारा सेव है, एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं। अब आप देखोगे सेंटर लाइन हो गया ना, अब अच्छा लग रहा है, पहले अच्छा नहीं लग रहा था लेफ्ट लाइन। कोलैप्सिबल रो हमारी डन है। Okay, bye bye from us हमारा डन है। ओके, यहाँ पे हमने वही बटन नहीं हटाया है। बटन हटाने के लिए अगेन बटन का नाम बस टेक्स्ट हटाना है हमें, बटन हमारा हट गया। ओके, सारी चीजें अच्छी लग रही हैं। सो हमारा प्रोडक्ट पेज रेडी हो चुका है। अब हमें कुछ सेटिंग, जैसे हमें अगर लोगो लगाना हो हमें सेटिंग्स में आ जाना है। जैसा आप देखोगे सेटिंग्स में आ गए हम, लोगो पे आप आइए, सेलेक्ट ऐड इमेजेस। अब यहाँ पे हमें, हमने अपना लोगो हमने पहले से बना के रख रखा है, अपलोड हो रहा है, वन सेकेंड। सो हमने डन, अपडेट नहीं हुआ ये, ठीक है अपडेट हो गया। थोड़ा सा हमें बड़ा करना होगा, छोटा लोगो अच्छा नहीं लग रहा। ठीक है 130 पिक्सल, थोड़ा सा और बड़ा करते हैं, 170 पिक्सल करते हैं इसको। ओके, एक बार रिफ्रेश करता हूँ। ठीक है, इतना सही लग रहा है। अब ये गाइस फेविकॉन होता है, ये क्या होगा कि आपकी आप देखोगे ऊपर यहाँ पे जो भी आप टैब खोलते हैं आइकन दिखता है ना, तो ये वो है। सो आप यहाँ पे अपना फेविकॉन, फेविकन जो भी होता है इसे बोलो आप, आप इसे अपलोड कर सकते हो। ठीक है, जो भी आपका लोगो होगा वो अभी हमारे पास कुछ नहीं है तो हम नहीं कर रहे, आपके पास भी जहाँ तक नहीं होगा लोगो ही ना लोग बना नहीं पाते, सो इसे छोड़ दीजिए, हम भी अपलोड नहीं करते हैं। अगर हम मस्ट ग्रैब पे ओपन करें तो हमने कर रखा है, एक सेकंड देखते हैं। हाँ, मस्ट ग्रैब पे हमने कर रखा है, सो आपकी मर्जी, आप कर सकते हो। सो असल में मस्ट ग्रैब वाला डिजाइनर ने मेरे एडिट वो बनाया है स्टोर, बाकी मेरे को भी आता है इसलिए आपको सिखा पा रहा हूँ मैं। असल में जब भी हम कोई काम करें हमें खुद को आना चाहिए, जब भी हम सामने वाले को गाइड कर सकते हैं। जितने भी अभी टीम में मेरे लोग काम करते हैं वो काम ज्यादातर मुझे भी आते हैं, इसलिए मैं उनको भी गाइड कर पाता हूँ। सो यहाँ पे फेविकन हमें डालने की जरूरत नहीं है तो हम इसे छोड़ देते हैं। कलर, अब कलर स्कीम हम चेंज कर सकते हैं, जैसा आप देखोगे यहाँ पे। ओके, हम एक नई कलर स्कीम बना लेते हैं, मस्ट ग्रैब की तरह दिखे। एक सेकंड, एक कलर पिकर एक्सटेंशन होती है, ओके, तो आप वो इंस्टॉल कर लो, कलर पिकर एक्सटेंशन। ये हमने कलर जिला एक्सटेंशन आ गई, ऐड टू क्रोम करो, हमने यहाँ पे ऐड कर दी। अब हम क्या करेंगे, इसे मस्ट ग्रैब वाली अपनी जो कलर है ना, ये हमें ये सेलेक्ट करना है। अब पिक कलर, ठीक है, ठीक है, कोड हमें मिल चुका है, इस कलर का क्या कोड था, ठीक है। अब हमें एक नया अपना एक कलर बनाएंगे हम, हमने ऐड कलर करा, बैकग्राउंड हमें वाइट ही चाहिए, बैकग्राउंड ग्रेडियंट, वन सेकंड, ये अजीब लगेगा थोड़ा, नहीं ठीक है सही लगेगा। बैकग्राउंड कलर ग्रीन ही रख लेते हैं। ओके वन सेकेंड।
ये हमें कलर जो ग्रेडियंट बना रहे हैं हम इसलिए one second so dark side ठीक है, ये ऐसा ही ट्राई करते हैं इसको, कैसा लग रहा है। सेव करते हैं, सेव पैलेट। सो आप देखोगे अगर हम अनाउंसमेंट बार पे आए, ओके, एंड यहाँ पे हम इसे कलर स्कीम इसकी चेंज कर सकते हैं। जो हमने नई स्कीम बनाई वो आ गई, तो आप देखिए कुछ ऐसा हो गया, ठीक है, ग्रीन सा हो गया। सेव कर लेते हैं इसको, थोड़ा अलग ग्रीन है तो आप देखिए हमारा थोड़ा सा डार्क है और ये जो हुआ है थोड़ा सा लाइटिश सा ग्रीन है। तो हम एक और स्कीम ऐड कर सकते हैं। सेटिंग में आ गए, दूसरी स्कीम बनाते हैं, colour scheme, gradient, okay one second, जो फर्स्ट वाला हम रखेंगे थोड़ा सा डार्क, ओके थोड़ा सा डार्क, सेकंड वाला हम रखेंगे थोड़ा सा लाइट, ठीक है, इसको ट्राई करते हैं। अभी हमने डार्क बनाई है, चेंज। अब आप देखिए नीचे अलग हमारी कलर स्कीम आ गई है, अभी हमारी थोड़ी डार्क हो गई है, एंड आप देखोगे थोड़ा हमारा फर्क है इससे। सो आप ऐसे एक्सप्लोर कर सकते हो, इसको अलग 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 कलर स्कीम्स बना सकते हो। अभी हम इसे चेंज कर देते हैं, जो हमारी स्कीम पहले वाली अच्छी लग रही थी, व्हाइट नहीं रखते हम इसको, ग्रीन कर लेते हैं, ठीक है, ये स्कीम अच्छी लग रही है। सो आप इसे एक्सप्लोर कर सकते हो, अलग अलग कलर्स बना सकते हो, फ्लैट रख सकते हो कलर चाहे तो। बाकी हमने यहाँ पे इसे एक्सप्लोर कर लिया है। सेटिंग्स में आ जाते हैं, प्लेन एक बार प्लेन बना के देख लेते हैं, ओके, सो ताकि सबको प्लेन बनाने का भी क्लियर हो जाए। सो प्लेन के लिए हमें कुछ नहीं करना, हमें एक मेरा फेवरेट ग्रीन है ईकॉम एम्पायर्स, सो ये ग्रीन अच्छा लगता है मेरे को, सो इस ग्रीन को हम सेलेक्ट करते हैं, ठीक है, ये हमारा ग्रीन आ गया है, ठीक है, ओके। सो हम दोनों साइड जो ग्रेडियंट है ना, हम सेम कलर रख देंगे, ये यहाँ पे सेम ग्रीन, यहाँ पे सेम ग्रीन, ठीक है। हमारा एक रेडी हो गया ग्रीन, हम बैक जाएंगे, ठीक है, सेव। सो हमने अनाउंसमेंट बार पे गए, वन सेकेंड, अनाउंसमेंट बार पे आ गए हम, सेक्शन पे चेंज कलर स्कीम और स्कीम थ्री। अब ये थोड़ा अच्छा लग रहा है। हम टेक्स्ट का कलर चाहें तो व्हाइट कर सकते हैं, अभी इसे हम ऐसे ही रहने देते हैं। और हम जो नीचे का कलर भी है इसका फुटर का, उसको भी चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे हम आ गए सेक्श-, फुटर सेक्शन में, इसकी स्कीम हम चाहें, ठीक है, ग्रीन कर दिया हमने। सो हमने ऐसे हम कलर स्कीम चेंज कर सकते हैं। अगर हम प्रोडक्ट पेज पे आ जाएं, सो आप देखो प्रोडक्ट पे भी अप्लाई हो चुकी है फुटर, क्योंकि हमारा सेम ही रहता है। हम चाहे इसे अंडू कर सकते हैं, पहले वाली क्योंकि ज़्यादा अच्छी लग रही थी मेरे को, वही अंडू हमारे काम आता है, ठीक है, ये डन। सो हम इसे सेव कर लेते हैं। कलर स्कीम के बाद लोगो हमारा हो गया, कलर स्कीम हमने देख ली। उसके बाद टाइपोग्राफी, काफी लोगों अलग टाइपोग्राफी चाहिए होगी। सो यहाँ पे ये फॉन्ट यूज हो रहा है, आप चेंज कर सकते हो इसको, है ना, चेंज फॉन्ट पे क्लिक करके कोई दूसरा फॉन्ट इस्तेमाल कर सकते हो, ये देखिए आप। एंड इसके बाद जो हमारे मेन ऑप्शन है वो है, एक सेकंड नीचे कर देता हूँ इसको, कार्ट और चेकआउट। अब हम कार्ट पे क्लिक करेंगे, अगर हम ऐड टू कार्ट करते हैं तो एक पॉप आउट आएगा, आप देखिए, वन सेकेंड।
है ना, एक पॉप आउट आ रहा है। हमें ऐसा नहीं चाहिए, हमें चाहिए कि एक अलग से प्रोडक्ट पेज खुले अलग से। सो हम क्या करेंगे, सेटिंग में आ जाएंगे अगेन दोबारा से, हम कार्ट पे आ गए, हमें पेज ओपन कराना है, हमने पेज पे क्लिक करा, हमने एड टू कार्ट पे क्लिक करा। अब एक अलग पूरा का पूरा एड टू कार्ट पेज खुलेगा, लेकिन अभी नहीं खुला है, ओके, क्योंकि अभी हम थीम मोड में है। अभी हम दोबारा सेटिंग में आ जाते हैं। एक ड्रॉर का भी ऑप्शन होता है, एक ड्रॉर खुलेगी अपना राइट से, तो इसे हम एक बार और देख लेते हैं। राइट पे हमने क्लिक करा, एड टू कार्ट करा, ओके अभी नहीं ओपन हुई है। एक बार हम जाते हैं मनन स्टोर पे जाके देख लेते हैं एक बार, वन सेकेंड, हम Manan store dot in. So जैसा आप देख सकते हो हम आगे हमारे स्टोर पे, लाइव है अभी हमारा store, shop now, add to cart, है ना, राइट से ड्रॉर खुली है ना, जैसा आप देख सकते हो। सो ये भी अच्छा लगता है, दो मुझे काफी अच्छे लगते हैं, राइट से ड्रॉर खुल रही है और एक अपना पेज। अभी हम राइट से ड्रॉर वाली रख लेते हैं, काफी अच्छा लग रहा है ये। सो इसे डन करते हैं हम। सो हमारा प्रोडक्ट पेज पर काम डन हो चुका है। और एक और लास्ट सेटिंग रहती है, कार्ट की हमने बात कर ली, कार्ट हमारा डन है, वो है चेकआउट पेज की। अब चेकआउट पेज पे भी आपको लोगो अपना लगाना पड़ेगा। तो ये हमने मनन स्टोर पे आए, हमने चेकआउट पेज पे भी हमने अपना लोगो अपलोड कर दिया। और इसके बाद आप एक ना कलर है, जैसे बटन कलर, अब बटन कलर वही रखो जैसे यहाँ पे हमारा अलग सा बटन कलर है, इसे क्या बोलेंगे, <laughs> जो भी कलर बोलेंगे इसको, मैरून सा कलर जो भी। सो अब हम कलर स्कीम में आ गए, हम कलर पिकर से कलर ले लेते हैं, pick colour, colour picker. Okay so हम आ गए अपना चेकआउट, और जो हमने बटन का कलर, अच्छा यहाँ पे भी आ ही गया। सो बटन का कलर हमने चेकआउट पेज का वो ये कर दिया, सेम कलर जो हमारा बाय नाउ का था, ताकि एक स्कीम मेंटेन रहे ना। ये चेकआउट पेज का हमेशा बटन का कलर आपको सेम ही रखना है, वरना स्कीम मेंटेन नहीं रहेगी, थोड़ा अनप्रोफेशनल लगेगा। सो ये हमारा डन है। एंड अब एक बार मैं आपको दोबारा मनन स्टोर दिखा देता हूँ। सो अब यहाँ पे हमने बाय इट नाउ करा, एड टू कार्ट नहीं कर रहे अभी हम। आप देखो अभी लोगो आ गया ना हमारा, अगर हमने लोगो अपलोड नहीं करा होता तो हमारा लोगो नहीं आता। सो ये करना जरूरी है। सो पेमेंट्स अभी अच्छा यहाँ पे पेमेंट्स नहीं है, वन सेकंड। सो यही मैं कह रहा था कि कुछ चीजें हमें करनी होती है। सो यहाँ पे हमने मनन स्टोर पे आ जाते हैं, वन सेकंड, हम सेटिंग पे आ जाते हैं नीचे दोबारा से, सेटिंग पेमेंट्स पे आ गए हम, manual payment, cash on delivery, activate cash on delivery. Okay, ये आपको एक्टिवेट कर लेनी है। और अब हम आ गए वन सेकेंड मनन स्टोर पे आ जाते हैं दोबारा से। अब हमने रिफ्रेश करा, अब आप देखोगे सीओडी का ऑप्शन अवेलेबल हो गया। अब आप देखोगे बटन का जो कलर मैंने आपको बोला था चेंज करने के लिए, ये भी हमारे स्टोर के बटन कलर से मैच हो रहा है ना, प्रोफेशनल लग रहा है, लोगो आ गया, बटन का कलर आ गया। तो इससे पूरी एक थीम मेंटेन रहती है। एंड अब हम यहाँ पे ईमेल डाल लेते हैं डॉट कॉम, दिल्ली एक पर टेस्ट कर लेते हैं, ठीक है, कंप्लीट ऑर्डर।
अब आप देखोगे शिपिंग मेथड जो हमने डाले थे ना, स्टैंडर्ड एक फ्री शिपिंग है, एक एक्सप्रेस डिलीवरी है, इसके चालीस रुपए एक्स्ट्रा है। ओके, सो ये इसलिए काम आता है, कई लोग इसे सेलेक्ट करते हैं, लेकिन हम फ्री वाली रहने देते हैं। कंप्लीट ऑर्डर, और ये हमने हमारा ऑर्डर सक्सेसफुली प्लेस हो चुका है। सो हमारा स्टोर अच्छे से काम कर रहा है, कैश ऑन डिलीवरी काम कर रही है, तो ठीक है। और अगर आप देखोगे, अगर हम आ जाएं अपने स्टोर पर ऑर्डर्स में, तो हमको एक, एक ऑर्डर आ भी चुका है, और एक आई थिंक किसी और ने अभी ऑर्डर करा है हमारे स्टोर पे, अभी एक मिनट पहले ही किसी ने ट्राई करा है, तो उनका भी ऑर्डर है। <laughs> ठीक है, तो अब देखेंगे क्या नाम है इनका, कोई दूसरी लैंग्वेज है, ठीक है, ओके। तो हमारा प्रोडक्ट पेज रेडी है। अब कुछ सेटिंग्स की बात कर लेते हैं। जैसा आप देखोगे यहाँ पे इंक्लूसिव कैलकुलेटेड है ना, एक चेकआउट, शिपिंग कैलकुलेटेड चेकआउट। अगर हम यहाँ पे एड टू कार्ट करें इसको, वन सेकेंड, यहाँ से नहीं हो रहा, सो हम एड टू कार्ट करते हैं, shop now, add to cart. So आप देखोगे यहाँ पे एड टू कार्ट पे भी नीचे दिखाएगा, वन सेकेंड, देखो taxes and discount and shipping calculated at checkout. तो हमें ये नहीं चाहिए ना, कस्टमर डर जाएगा वरना देख के। सो हमें क्या करना है, हमें आ जाना है, पहले हमें इसे कॉपी कर लेना है, वन सेकेंड। सो अब वन सेकेंड आपको आ जाना है, आपको ये थ्री डॉट्स पे क्लिक करना है, एडिट डिफॉल्ट थीम कंटेंट, आपको इस पे क्लिक कर देना है, डन। एंड फिल्टर आइटम्स में आपको डालना है शिपिंग कैलकुलेटेड एट चेकआउट, ये टाइप कर दीजिए बस। और यहाँ पे चेकआउट का दिखा रहा है, वन सेकेंड, हम मस्ट ग्रैब से उठा लेते हैं, मस्ट ग्रैब ओपन है, ठीक है ओपन है। शिपिंग इंक्लूसिव ऑल टैक्सेस, तो यहाँ हमने सेव कर लिया, कैलकुलेटेड एट चेकआउट करते हैं, ठीक है। सो ये कार्ट का आ गया है, हमें सारे टैक्सेस, ये सारे हमें इंक्लूसिव ऑल टैक्सेस कर देने हैं, ठीक है। प्रोडक्ट पेज का भी आ गया इंक्लूसिव ऑल टैक्सेस। जैसे आप कैलकुलेटेड एट चेकआउट लिखोगे सब पे आपको इंक्लूसिव ऑल टैक्सेस कर देना है। अब अगर हम चलते हैं हमारे मनन स्टोर पे, हम रिफ्रेश करते हैं, अब आप देखोगे इंक्लूसिव ऑल टैक्सेस आ रहा है ना, तो यही हमें चाहिए, वरना कस्टमर डर जाएगा। अभी रिफ्रेश करता हूँ, एड टू कार्ट, अब कार्ट पेज पे भी आप देखिए इंक्लूसिव ऑफ ऑल टैक्सेस आ रहा है ना। सो ये चीज आपको सेट कर लेनी है। एंड यहीं पे गाइस हमारा पूरा स्टोर का सेटअप हमारा कंप्लीट होता है।
हे गाइस, आई होप आपको ये क्लास अच्छी लगी होगी। सो वीडियो को लाइक करना मत भूलना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके जरूर जाना। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।